आज आपके दो वक्षॉप लूँगा मैं आज एक तो पॉलिटिकल साइन्स का है और चार बजे जो है वो आपका इंग्लिश राइटिंग का है इंग्लिश राइटिंग में आज मैं आपको पंक्चुएशन सिखाऊंगा फुलिस्टॉप कॉमा कोलन सेमी कोलन यह सारा मैं आपनों को बताऊंगा ठीक है पैराग्राफ कैसे लिखते हैं तो चार बजे से और अभी हम लोग पॉलिटिकल साइन्स पढ़ेंगे तो किसी वो कुछ कोई क्वेशन हो तो पूछ सकता है अभी दो मिनिट किसी के मन में कोई कोई है कुछ भी क्वेशन है तो पूछ सकते हैं फिर मैं शुरू करता हूं जयब हम जयब हम जयब हम आप प्रेजुडिस और स्टीरियो टाइप ठीक है ठीक है प्रग्या मैं अभी दोनों में अंतर बताता हूं और और कोई क्वेशन है कोई क्वेशन और नहीं है ठीक है चलिए हम प्रग्या का क्वेशन लेते हैं प्रग्या ने एक क्वेशन पूछा है कि प्रेजुडिस और स्टीरियो टाइप में क्या अंतर है तो मैं आपको एक सिंपल एक्जाम्पल देता हूं जैसे कि आपने कई बार सुना है गल्स आर सॉफ्ट या गल्स आर इमोशनल लड़कियां इमोशनल होती हैं या लड़कियां सॉफ्ट होती हैं ब्रेव नहीं होती हैं स्ट्रॉंग नहीं होती हैं ठीक है अब ये एक ऐसा स्टीरियो टाइप एक ऐसी ऐसा वाक्य है जो आप मैंसे बहुत सारे लोगों ने सुना होगा आपके आस पास आपके घर वालों ने बोला होगा आपके दोस्तों ने बोला होगा सबने सुना है ये कि लड़कियां कमजोर होती हैं लड़कियां इमोशनल होती हैं लड़कियां सॉफ्ट होती हैं लड़कियां जल्दी घबरा जाती हैं अब ये आप अगर आप लड़कि करोड़ों लोग हैं तो उसमें से 300 करोड़ के करीब फिमेल हैं और हम एक स्टेट्मेंट से एक वाक्य से 300 करोड़ लोगों को जज़ कर रहा है कि सारी लड़किया ऐसी होती है या सारी औरते ऐसी होती है या सारी फीमेल्स ऐसी होती है या सारी विमेन ऐसी होती है ये स्टीरियो टाइप स्टीरियो टाइप का मतलब होता है कि आप किसी एक वर्ग के बारे में एक group of people के बारे में एक धारणा बना लेते हैं एक अपने मन में एक image बना लेते हैं कि वो ऐसे हैं ठीक और वो सारे लोग ऐसे हैं लेकिन क्या यह सच है क्या 300 करोड हमारी जो population है female population 300-400 करोड होगा तो क्या सारे लोग ऐसे हैं या इसके opposite सारे पुरुष क्या बहुत मजबूत होते हैं क्या बहुत emotional नहीं होते हैं ठीक है ऐसा कुछ भी नहीं है आप देखोगे कि within men बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो emotional है बहुत सारी women है जो नहीं है emotional इतना आप emotions को वो बाहर नहीं लेके आते हैं ठीक है तो लेकिन हमार दिमाग में ये बैठा हुआ है इस इस क्wickल्ड स्टीरियो टाइप तो इस्टीरियो टाइप का मतलब होता है कि आप कोई भी एक धारणा बना लेते हैं और उसको सच मान लेते हैं कि ये सच है और वो धारणा बहुत सारे लोगों के बारे में आप बना लेते हैं है ना एक कोई विशेश ग्रूप जैसे गाओं के लोग गाओं के लोग बैकवर्ड होते हैं गाओं के लोग जो है वो बहुत सिंपिल होते हैं बैकवर्ड होते हैं अगर मैं बहुत ही rude terms में बोलू तो लोग बोलते हैं कि गाउं के लोग गवार होते हैं, ठीक है, अब गाउं के लोग backward होते हैं, गाउं के लोग simple होते हैं, अब इंडिया में कुछ 60-70% population है जो गाउं में रहती है, क्या सारे लोग ऐसे होंगे, ठीक है, आपके दिमाग में वो एक image बन गई है, ठीक है, अब ये stereotype होता है, अब इस stereotype की वज़े से आपके मन में कुछ positive या negative विचार आते हैं उनके बारे में, जैसे कि अगर मैं बोलू कि पहला वाला जो statement है कि लड़किया emotional होती है, तो अब मेरे दिमाग में है कि ये emotional होती है, इसका मतलब अब मैं ल लड़किया weak होती हैं फिर, ठीक है, अब इस stereotype की वज़े से मेरे मन में एक prejudice पैदा हो गया, prejudice मतलब अरे या लड़कियां ये काम नहीं कर पाएंगी, लड़कियां आर्मी में नहीं रह पाएंगी, लड़कियों को बहुत कठिन काम नहीं दे सकता है आप, ठीक है, तो ये अ अब एक stereotype की वज़े से मेरे मन में लड़कियों के लिए एक negative विचार आ गया, ठीक है, कि लड़किया weak होती है, लड़कियों से ये काम नहीं होगा, ठीक है, ये prejudice है मेरा, तो एक stereotype की वज़े से, मैंने एक stereotype create किया, अपने दिमाग में, एक image बनाई, और उस image की वज़े से, मेरे मन में negative विचार है, ये prejudice है, ठीक है, अब इस prejudice की वज़े से, अब कोई women आ कर मेरे, मतलब मान लीजे मैं, मैं boss हूँ, और किसी company में, ठीक है, और कुछ बहुत difficult work है, जो मुझे देना है किसी को, अब कोई women आती है candidate, interview देने के लिए, कि मुझे ये job चाहिए, मैं नहीं देता हूँ, अरे ये तो, ये तो woman है, ये नहीं कर पाएगी, ये तो अवरत है, नहीं कर पाएगी, ये लड़की है, नहीं कर पाएगी, तो मैं उसको job नहीं दूँगा, भले ही वो बहुत qualified हो, ये discrimination है, तो stereotype की वज़े से prejudice पैदा हुआ, और उस prejudice पर मैंने act किया, मैंने action लिया, और वो action क्या है, कि मैंने एक जो job, जो की एक women candidate थी, जो की qualified थी, जिसको job मिलना चाहिए था, लेकिन मैंने नहीं दिया, सिर्फ इस कारण से, because she is a woman, ये discrimination है, तो stereotype, stereotype से prejudice create होता है, और prejudice से फिर आप discriminate करता है, अब जिसे गाओं के लोग है, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि, मैं बार-बार ये example देता हूँ, class में भी दिया है, कि train में अगर आप जा रहे हैं, और आपकी seat reserved है, अब कोई बंदा आता है, जो suit boot में है, और वो बुलता है, sir, थोड़ा बैठने दीजे मुझे, अगले station पर उतरना है, ठीक है, तो आप जो है, उसको बैठने दोगे, 90% chances हैं, कि आप बोलो कि, हाँ ठीक है, बैठ जाओ, लेकिन अगर कोई बहुत गरीब आदमी आता है, कपड़े फटे हुए है, गरीब है, और वही बात वो बोलता है, कि sir, मेरे को थोड़ा station पर, अगले station पर उतरना है, थोड़ा बैठ जाने दीजे, आप उसको डाट के भगा दोगे, ठीक है, दोनों का situation एक है, लेकिन आपके दिमाग में एक prejudice है, कि यह आदमी चोर हो सकता है, यह आदमी बीना टिकट हो सकता है, तो आपके मन में एक, उसका एक appearance देखके, आपके मन में एक hit पैदा हो गई, और आप उसको ब अगर कोई गरीब है, तो हम उसको, अगर अमीर है, तो उसको हम ज़्यादा देते हैं, उसको हम बहुत सारा, मतलब हमको कुछ बुरा नहीं लगता है, उसको देने में, उसकी help करने में, लेकिन अगर कोई बहुत पूरा है, तो हमारा attitude, हमारा behavior change हो जाता है, है ना, तो यह यह आप खुद भी, यह सारी चीजे आप खुद भी देख सकते हैं, है ना, कि prejudice और stereotype कैसे काम करता है, तो अब आप देखे कोई अगर beggar है, कोई poor है, और आप train में जा रहे हैं, आपके पास बहुत सारा सामान है, आप डर जाते हैं, आपको लगता है कि यह चोर है, यह चु अपना जो पर्स है, या बैग, टेबिल में इस तरफ रखा है, उसको तुरंत इस तरफ कर लेते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ऐसा तो नहीं है कि यह चुरा के भाग जाएगा, बहुत बार देखा है, ठीक है, तो यह सारी चीजे आप अपने आसपास भी देख सकते हैं, अब stereotype प्रग्या का question है कि prejudice positive नहीं हो सकता है, ठीक है, अब अगर prejudice का मतलब ही होता है negative, negative emotion या आपके negative विचार, stereotypes positive negative दोनों हो सकते हैं, जैसे कि लड़के emotional नहीं होते हैं, लड़के brave होते हैं, लड़कों की math अच्छी होती है, लड़कियों की math अच्छी नहीं होती है, तो अब यह जो stereotype है, जो stereotype women के खिलाफ है, वो obviously men के favor में होगा, पुरुशों के favor में होगा, है ना, तो stereotypes can be both, but prejudice is all about negative emotions, है ना, कि यहां के लोग ऐसे होते हैं, गाओं के लोग ऐसे होते हैं, अब गाओं के लोग ऐसे हैं, तो मतलब, फिर आप गाओं का कोई आदमी अगर आपके पास आता है, तो आप उसको उसी image से देखते हैं, ठीक हैं, प्रग्या, यह समझ में आया आए prejudice और stereotype का मतलब समझ में आया, ठीक है, चलिए हम शुरू करते हैं, आज यह chapter मुझे खतम करना है, अगला जो chapter है, अगला वक्षॉप मैं लूँगा, गवर्मेंट पर, कि गवर्मेंट क्या होती है, ठीक है, हम यह शब्द, गवर्मेंट शब्द बार बार सुनते हैं, डेली सुनते हैं, सरकार, लेकिन यह होती क्या है, यह बनती कैसे है, और इसके कितने levels होते हैं, है न, तो central level, state level, सरकार क्या कर सकती है, क्या नहीं कर सकती ह तो इन सब चीजों पर हम बात करेंगे अगले लेक्चर में, आज हम चलते हैं diversity and discrimination पर, मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ रहा होगा, और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो आप मुझे चैट पर लिख सकते हैं and I will try to explain, तो पिछली बार हम लोगों ने, पिछली बार हम लोगों ने इसको थोड़ा सा पढ़ा था, तो मैं एक बार revise करा देता हो, कि टॉपिक क्या है, diversity and discrimination, तो आपको पता है कि हम already diversity पर बात कर चुके हैं, diversity का मतलब होता है विविदिता, अलग-अलग लोगों का अलग-अलग culture होता है, है ना, हमारा देश जो है वो बहुत सारी विविदिताओं से भरा हुआ देश है, हमारे देश में अलग-अलग भाशाएं हैं, अलग-अलग धर्म हैं, अलग-अलग जातियां हैं, अलग-अल जहां कही पर भी डाइवर्सिटी होती है, वहां पर डिस्क्रिमिनेशन के चांसे ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि लोग अंतर करते हैं, लोग अपने को अलग मानते हैं दूसरों से, तो जहां पर सारे लोग एक जैसे हैं, जहां पर जादा है, वहां पर भाशा के आधार पर, धर्म के आधार पर, इन सब आधारों पर बहुत सारा भेदभाव होता है, तो आज का यह जो टॉपिक है, वो क्या है, विविद्धा और भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन, है ना, तो मैं अल्रड़ी इसका आधा आधा मैंने आपको बताया था कि यह जो भेदभाव होता है, उसका एक प्रोसेस है, एक तरीका है, ठीक है, स्टेप्स हैं उसमें, कि हम किसी व्यक्ति से क्यों भेदभाव करते हैं, अगर हमारा धर्म अलग है, या हमारी जाती अलग है, या कोई अलग संप्रदाय से है, या छेतर से आता है, तो हम कई बार हम उसके साथ भेदभाव करते हैं, है ना, तो वो कैसे आता है, वो कैसे वो भेदभाव कैसे जन्म लेता है, तो वो आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे, कि मैंने आपको बताया था कि हम सब में अंतर होते हैं, ठीक है, डिफरेंसेस का सब है वही डाइवर्सिटी ठीक है तो अगर आप देखें तो हमारी सोसाइटी जो है वो बहुत उसमें बहुत सारे अंतर हैं हम लोग अलग-अलग हैं उस अंतर की वज़े से स्टीरियो टाइप्स क्रियेट होते हैं है ना मैंने आपको बताया था स्टीरियो टाइप क्या हो बना लेता है आप पहले से ही सोच लेते हैं एक image तैयार कर लेते हैं उस group के बारे में जिसको हम stereotype कहते हैं और ये जो धारणा है ये जो माननेता है जो आप दिमाग में बनाते हैं इसको आप सच मान लेते हैं कि ये सच है सारे Muslims ऐसे होते हैं सारे Christians ऐसे होते हैं UP के लोग ऐसे होते महराष्रा के लोग ऐसे होते हैं घुज्राती ऐसे होते हैं तो यह आप देखो गए कि अकसर हम ये सारी चीजे यूज करते हैं, बात करते समय हम हम खुद भी इन stereotypes का सहारा लेते हैं आप देखोगे, अगर आप observe करोगे, तो हम और आप बहुत सारी पूर्वधारणाओं से ग्रसित रहते हैं, अब ये जो हम पूर्वधारणा बनाते हैं लोगों के बारे में, इनसे हमारे मन में उनके लिए prejudice create हो सकता है तो अगर जैसे आपके मन में ये धारणा है कि गाउ के लोग जो हैं, वो backward हैं गाउ के लोग backward होते हैं गाउ के लोग जो हैं, वो बहुत lazy हैं या गाउ के लोग कुछ करना नहीं चाहते, मेहनत नहीं करते ठीक है अब अगर आपके दिमाग में ये stereotype create हो गया ठीक है तो उस stereotype से फिर prejudice create होता है prejudice का मतलब होता है negative opinion ठीक है, तो जब आप किसी व्यक्ति के बारे में negative सोचते हैं, फिर जब आपको मौका मिलता है, वो सामने आता है, तो आप उसके साथ फिर भेदभाव करता है तो जब भी कोई discrimination का case आता है, चाहे वो gender discrimination हो, चाहे वो caste discrimination हो है ना, उसकी सुरुवात यहां से होती है, prejudice से होती है, ठीक है अब जोती जी ने एक बहुत सही question पुछा है, मैं इसका answer देना चाहता हूँ, सर stereotypes में class का भी कोई role होता है क्या जैसे दलित किसी सवर्ण के बारे में सोचे, तो मुझे आप से example चाहिए कि ऐसे कितने example हैं जहां पर आपने सुना हो कि दलितों ने जाकर सवर्णों के घर जलाए हो या सवर्णों का रेप किया हो या मर्डर किया हो गाउं का गाउं उजार दिया हो तो यह जो question है कि दलित जो है वो सवर्णों के प्रती prejudice रखता है यह थोड़ा गलत है ठीक है, उसका कोई वास्तविक्ता से कोई वो नहीं है जब दलित बात करता है कास्ट की तो वो सवर्णों को prejudice लगता है कि वो हमारे खिलाफ prejudice है, जैसे कि जब औरते women जब अपने अधिकारों की बात करती है तो पुरुषों को लगता है कि उनकी उनकी बुराई हो रही है पुरुषों को लगता है कि महिलाएं सवर्णों की एक बहुत ही गलत सोच है कि उनको ये लगता है कि जब दलित बात करता है सवर्णों के प्रती तो वो सवर्णों के प्रती उनकी दुर्भावना है दुर्भावना नहीं है ये उनकी लड़ाई है अधिकारों की ठीक है, तो अगर आप नेट पे जाएंगे तो आप देखेंगे कि बहुत सारे पुरुष लिखते रहते हैं महिलाओं के खिलाफ कि जब से ये महिला दिकारों की बात आ रहे हैं हमारे घर तूट रहे हैं ठीक है हम तो इतनी महनत करते हैं हम इतना कमा के लाते हैं ये करते वो करते तो ये reverse casteism नहीं होता है कुछ भी, है ना, तो ये आपको समझना होगा कि अगर कोई व्यक्ति अपने अधिकारों के लिए लड़ता है, तो वो prejudice नहीं कहलाता है, ठीक है, अगर अमेरिका में आप जाएंगे वहाँ पे जो अफरीकन अमेरिकन्स हैं, वो white racism के खिलाफ लड़त हैं, तो वो racism नहीं है, ठीक है, तो ये अंतर आपको थोड़ा समझना पड़ेगा, सवर्ण मतलब होता है upper caste, सवर्ण, चार वर्ण है, जो दलित हैं, उनका कोई वर्ण नहीं है, अगर आप traditional उसमें जाएं, सेंस में, तो चार वर्ण हैं हिंदु धर्म में, है ना, ब्राह् दलित जो है, untouchables जो है, वो पाच्वाँ वर्ण माने, मतलब वो वर्ण सिस्टम के बाहर है, तो सवर्ण का मतलब है, वो लोग जिनका वर्ण है, है ना, वर्ण को, वर्ण सिस्टम को आप group मान सकते है, group of people, तो इसलिए, ठीक है, तो ये थोड़ा सा problem है, इसमें, कि अधिकारों की लड़ाई अलग होती है, और अत्याचार अलग होता है, अत्याचार दिखता है आपको, ठीक है, तो हम अब आगे चलते हैं, तो मुझे ये समझ में आ गया हो, आपको ये समझ में आ गया होगा, कि stereotypes, prejudices, और discrimination, अब इसके, मैंने आपको पिछली बार भी example दि बहुत सारे आप ये prejudices और stereotypes देख सकते हैं, ठीक है, तो हम शुरू करते हैं, अगर आप गाउं के लोगों से पूछें, तो गाउं के लोग बोलेंगे कि शहर का जो जीवन है, वो बहुत आसान है, ठीक है, और वहां के जो लोग हैं, वो कैसे हैं, they are spoiled and lazy, spoiled का मतलब है कि बरबाद, तो वो बरबाद लोग हैं और आलसी हैं, ठीक है, तो ये शहर के लोगों के बारे में एक stereotype है, और ये stereotype किसकी तरफ से आ रहा है, गाउं के लोगों की तरफ से, तो गाउं के लोगों को लगता है कि शहर का जीवन तो बहुत आसान है, सब लोग मज care about money, not about people, तो एक ये बहुत ही popular stereotype है, कि शहर के जो लोग हैं, वो सिर्फ पैसे के पीछे भागते हैं, people in cities only care about money, ठीक है, तो शहर के लोग जो हैं, वो सिर्फ पैसे का care करते हैं, उनको लोगों की चिंता नहीं है, क्या ये सच है, नहीं सच है, ठीक है, आपको बहुत सारे ऐसे example मिल जाएंगे गाउं में, जहांपे भाई-भाई का कतल कर देता है, जमीन के लिये, ठीक है, परिवार दूसरे इसे लोग मिल जाएंगे, जो बहुत अच्छे हैं, आपको शहर में भी बहुत सारे लोग इसे मिल जाएंगे, जो कि बहुत अच्छे हैं, तो यह, यह, this is a stereotype, यह एक negative stereotype है, ठीक है, अब city people cannot be trusted, they are cunning and corrupt, तो शहर के लोगों पर हम विस्वास नहीं कर सकते, वो धोके बाज हैं, और वो corrupt होते हैं, और धोके बाज होते हैं, चालू होते हैं, और यह तो मैंने भी बहुत सुना है, गाओं के लोग बोलते हैं कि शहर के लोग जो हैं, वो बहुत चालू होते हैं, ठीक है, तो यह एक Modern Agricultural Technology तो गाउं के लोग जो है वो Modern नहीं होना चाहते है वो बहुत Backward है वो पिछड़े ही रहना चाहते है और वो कुछ भी Modern चीजों पो लाइक नहीं करते है यह यह जो है वो Stereotype है ठीक है फिर एक यह है कि Villagers do not care about their health गाउं के लोग अपने health पर ध्यान नहीं देते हैं They are full of Superstition ठीक है They are full of Sorry They are full of superstition का मतलब है कि वो अंदविश्वास से ग्रसित है अब यह भी बहुत popular notion है कि गाउं में अंदविश्वास ज़्यादा है मैं बहुत सारी जगे रहा हूं बहुत सारी जगे घुमा हूं पिछले 20 साल में अंदविश्वास हर जगे है शहरों के लोग भी बहुत अंदविश्वासी होते हैं हाँ अंतर क्या है गाउं के लोग अंदविश्वास में मर जाते हैं क्योंकि इलाज जिसे माल लिजे सांप ने काट लिया या जॉइंडिस हो गया या कोई भी हेल्थ इशू आया तो वो ज़ाड़ फूक कराते हैं अब वो ज़ाड़ फूक इसलिए नहीं कराते कि वो सिर्फ अंदविश्वासी हैं वो जाड़फूक इसलिए भी कराते, क्योंकि होस्पिटल नहीं है, डॉक्तर्स नहीं है, शेहर के लोग भी उतने ही अन्धविस्वासी हैं, लेकिन वो जाड़फूक नहीं कराएंगे, क्योंकि शेहर में डॉक्तर्स हैं, तो बहुत साइक लोग का मानना है कि गाउं के करते हैं जाड़ फूक करते हैं ठीक है आपके पास डॉक्टर नहीं है तो आप कहां जाओगे ओजा के पास ही जाओगे ना जाड़ फूक ही कराओगे तो कि आपको बचाना है अपने जो भी आपका अपने जाड़ फैमिली मेंबर तो यह यह भी एक महती पॉपुलर स्टीड टाइप अब स्टीड टाइप होता है और एक होता है फैक्ट में क्या होता है फैक्ट का मतलब उता है जिसको आप प्रूफ कर सकते हैं कि सच है या नहीं तो जैसे कि यह वाला जो कुश्चन है यह देन फिफ्टी पर्सेंट ओफ ओल इंडियन्स लिव इन विलेज तो पचास पर्सेंट से जादा भारतिये गाओं में रहते हैं अब यह कि स्टेटमेंट है यह एक स्टीरियो टाइप नहीं है यह आप चेक कर सकते हैं यह प्रूफ हो सकता है कि यह सही है या गलत है ठीक है तो यह फैक्ट है यह स्टीरियो टाइप नहीं है ठीक है फिर आप देखे इन पीक हर्वेस्टिंग और प्लांटेशन सीजन फैमिलीज स्पेंट ट्वैल्व तो फॉर्टीन आर्ज वर्किंग इन द फील्ड तो जब अगरिकल्टिरल सीजन होता है जब हर्वेस्ट और प्लांटेशन का सीजन होता है हार्वेस्टिंग का मतलब है फसल काटना है ना और प्लांटेशन का मतलब होता है फसल लगाना तो हार्वेस्ट करते हैं मतलब फसल की फसल पक कर तयार हो जाती है और प्लांटेशन का मतलब है जब हम खेती करना शुरू करते हैं जब बीजवीज डालते हैं तो यह दो ऐसे सीजन होते हैं जहां पर गाउं के लोग बहुत महनत करते हैं and they spend 12 to 14 hours working in the fields और वो 12 से 14 घंटे काम करते हैं अब यह fact है यह stereotype नहीं है क्योंकि यह प्रूव हो सकता है आप जाके किसी गाउं में देख सकते हैं कि यह दो मौसम ऐसे होते हैं हर्वेस्टिंग का समय और प्लान्टेशन का समय ऐसा होता है जहां पर गाउं के लोग पुरा बिजी रहते हैं खेतों में तो यह fact है यह stereotype नहीं है ठीक है तो अब यह देखे दर living in a city is expensive शहरों में जीना जीवन जीना बहुत महंगा है expensive है a large part of people's earnings is spent on rent and transport तो एक बहुत बढ़ा हिस्सा लोगों का एक बहुत बढ़ा हिस्सा लोगों की earning का earning मतलब salary या उनकी जो कमाई है तो एक लोगों की एक बहुत बड़ी कमाई का हिस्सा rent और transport में खर्च हो जाता है जो की सच बात है तो यह एक fact है यह stereotype नहीं है कि शहर का जो जीवन है वो महंगा है और लोगों की कमाई का एक बहुत बड़ा हिस्सा सिर्फ किराया और transport ट्रांसपोर्ट का मतलब है गाड़ी काड़ियों में आना जाना अब आप office जाते हैं तो आप बाइक से जाते हैं या आप बस पकड़ कर जाते हैं या आप ट्रेन से जाते हैं आप डेली आना जाना है आपका आपके बच्चे स्कूल पढ़ रहे है तो उनके लिए गाड़ी आ रही है इसकूल की बस आ रही है चीक है आप market जा रहे है तो आप तो हर जगे आपको प्रास्पोर्ट की ज़रुवत पड़ती है, शहर में आपको कहीं पर भी जाना हो, तो आपको ट्रास्पोर्ट चाहिए होता है, गाउं में ऐसा नहीं है, आप एक जगए से दूसरी जगए बड़े आराम से जा सकते हैं, छोटे गाउं होते हैं, तो शहर का जो जीवन है, वो इस वज़े से बहुत महंगा हो जाता है एक तो किराया बहुत होता है रेंट अगर आपका खुद का मकान नहीं है तो आप बहुत एक अगर आप 30,000 कमा रहे हैं तो 10-12,000 तो आपका किराया जाएगा अगर आपकी फैमिली है तो आपकी कमाई का एक बहुत बड़ा हिस्सा रे स्काल मुत है जाइसर आपका ख्ला मेर जबड़ा होटी है तो इसलिए और शहर का जूजीवन है वो महंगा है, तो अब यह stereotype नहीं, यह सच है, यह fact है, ठीक है, तो fact क्या होता है, fact गलत या सही prove किया जा सकता है, stereotype आप मान लेते हैं कि ऐसा ही होता है, और उसको सच मान लेते हैं, ठीक है, आपकी धारणा होती है, आपकी माननेता होती है, जैसे कि गाओं के लोग जो हैं वो अंदिविस्वासी होते हैं गाउं के लोग अपनी health का care नहीं करते हैं शहर के लोग जो हैं वो बहुत चालाक होते हैं ये सारे stereotypes हैं ठीक है अब stereotype का definition क्या है stereotype को हम हिंदी में क्या बोलते है rude धारना यानि कि आपकी एक ऐसी धारना धारणा का मतलब होता है आपकी ऐसी सोच, जो की बहुत हार्ड है, जो एकदम अंदर तक बैठी होई है, ठीक है, गाउं के लोग ऐसे होते हैं, अब आपने मान लिया वो, आपके अंदर तक वो बैठ गया है, अब आप उसको सच मान लेते हैं, ठीक है, अभी कुछ भी कोई बोले लेकिन आपको फरक नहीं पड़ता है आप बोलोगे नए यही सच है तो इस रूड धारणा को हम stereotype कहते हैं क्या होता है stereotype उसका English में कैसे हम पढ़ेंगे a fixed idea stereotype क्या है एक idea है उसका सचाई से कोई लेना देना नहीं होता एक विचार है आपके मन में जो की fixed है ठीक है it's a fixed idea about a particular type of a person तो किसी व्यक्ति के बारे में या किसी समुहु के बारे में group के बारे में कोई विशेश व्यक्ति के बारे में या कोई group के बारे में आपके मन में एक धारणा, एक आइडिया बैठ गया है, जो की अक्सर सच नहीं होता है, which is often not true in reality, तो वास्तिविक्ता में जरूरी नहीं है कि वो सच हो, ठीक है, तो स्टेरियो टाइप क्या है, स्टेरियो टाइप एक आइडिया है, जो आपके दिमाग में बैठ गया है, ठीक है, आपने किसी व्यक्ति के बारे में एक धारणा बना लिए, ठीक है, और वो आपके मन में बैठ गयी है, भले ही वो सच नहीं हो, ठीक है, तो किसी व्यक्ति के विशे में, रूड या घिसी पिटी धारणा, जो वास्तिविक्ता में प्राया सच नहीं होती है, ठीक है, और जब ये fixed idea आपके दिमाग में बैट जाता है फिर आप सभी उस प्रकार के सभी लोगों को वैसे ही judge करने लगते हैं ठीक है तो आप क्या बुलते हैं आपको क्या लगता है आपको लगता है All people or things with a particular characteristics are the same तो गाउं के लोग आलसी होते हैं आपके दिमाग में ये बात बैट गई अब आप गाउं के जितने लोग हैं उनको आप वैसा ही मानना शुरू कर देते हैं ठीक है तो आप क्या करते हैं You start believing Believe करना मतलब मानना और unfairly मतलब गलत तरीके से तो आप गलत तरीके से ये मानना शुरू कर देते हैं ठीक है All people are think with a particular characteristic यानि कि एक कोई खास उनकी जो विशेस्ता है जिसे गाउं के जो लोग रहते हैं जिसे गाउं के सारे लोग इखटा करें आप तो उनका एक ही similarity है कि वो सब गाउं के हैं यही उनकी विशेस्ता है बाकी वो सब अलग-अलग हैं जाती अलग है, धर्म अलग है, कल्चर अलग है, भाशा अलग है, खान पान अलग है, सब अलग-अलग है लेकिन एक चीज कॉमन है एक characteristic characteristic का मतलब है विशेस्ता एक विशेस्ता कॉमन है और वो है कि वो गाउं के हैं अब आप उनको वैसे ही नजर से देखें कि यह सब गाउं के हैं यह सब लेजी है यह सब बैकवर्ड है यह सब अंधिविस्वासी है तो यह जो चीज होती है, इसको हम बोलते है stereotype अब मैंने आपको बताया था, अभी तो हमने rural और urban देखा अभी हम gender stereotypes पर देखते हैं ठीक है, man and women या boys and girls का तो आप देखोगे कि यह कुछ statements दिये हुए है और आपको यह बताना है कि हम किन के लिए use करते हैं ठीक है, तो आप देखोगे कि यह अगर मैं statement दूँगा तो आप बड़े आराम से बता सकते हो कि यह boys के लिए बोला जा रहा है या girls के लिए बोला जा रहा है क्योंकि हम उसी हिसाब से सोचते हैं तो जैसे कि they are well behaved ठीक है, तो हम यह किन के लिए use करते हैं कि well behaved का मतलब है संसकारी ठीक है, अच्छे, अच्छा behavior well behaved बदमाशी नहीं करते हैं है ना, तो they are well behaved तो अच्छे तरीके से behave करते हैं तो आप देखोगे, सब लोगों ने बोला सुधा, प्रितिक्षा, चंदा, प्रियंका सब ने बोला girls के लिए तो अब यह एक stereotype है कि सारी लड़कियां जो है वो well behaved होती है अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि boys well behaved नहीं होते हैं या कम होते हैं तो यह कैसे पता है कोई survey हुआ है क्या कोई experiment हुआ है क्या नई, हमारे मन में यह धारणा बैठी हुई है कि लड़के जो है वो बदमाश होते हैं लड़कियां सरीफ होती है है ना, लड़कियां well behaved होती है तो यह दिमाग में हमारे बैठा हुआ है फिर they don't cry अब यह तो आप सबने सुना होगा कि कि लड़कियां रोती हैं और लड़के नहीं रोते हैं ठीक है they don't cry तो अब यह किसके लिए यूज होता है they don't cry boys के लिए यूज होता है लेकिन क्या यह सच है do you think this is true नए बिल्कुल सच नहीं है दोनों लोग रोते हैं बहुत सारी लड़कियां भी जल्दी रोती हैं बहुत सारे लड़कें भी जल्दी रोते हैं बहुत सारी लड़कें नहीं रोते हैं जल्दी बहुत सारे लड़कें नहीं रोते हैं जल्दी लेकिन हमने यह क्वालिटी एड़ कर दी हमने इमेज इमेज क्रिएट कर दी कि लड़कियां ऐसी होती हैं लड़कियां जल्दी रोती हैं men don't cry बहुत ही पापुलर स्टेटमेंट है कि Apache एक फिलमी स्टेटमेंट है मर्द को दर्द नहीं होता है तो जो आप other to which is not true actually I'll इससे क्या होता है कि बॉइस पर भी बहुत प्रेशर आता है कि उनको रोना नहीं है अगर वो रोने लगते है तो उनको कमजोर माना जाता है वीक माना जाता है इसलिए जब देखोगे जब भी कोई क्राइसिस सिचुएशन होता है तो men become very aggressive लड़ने लगते हैं बहुत एक्डम अक्रामक हो जाता है मैं उसके पीछे रीजन यहीं है क्योंकि में को यह सिखाया गया है कि इमोशन नहीं दिखाने हैं आपको कमजोरी नहीं दिखाने हैं ठीक है आपको जो है वो weakness नहीं दिखाने है आपको अपने emotions वाइसे weak emotions नहीं दिखाने है तो इसलिए देखोगे कि men generally कोई भी crisis situation होता है तो aggressive हो जाता है ठीक है तो they don't cry अब अगेन यह जो कहता है they are soft spoken and gentle कि जो अब यह भी girls के लिए use होता है stereotype कि लड़कियां जो हैं बहुत soft spoken का मतलब होता है कि बहुत harshly बात नहीं करते हैं प्यार से बात करती हैं ठीक है gentle होती है अब यह भी एक stereotype है men and women girls and boys both can be gentle and both can be rude है ना बहुत सारी लड़कियां भी rude होती है बहुत सारे लड़के gentle हो सकते हैं ठीक है तो यह stereotype है they are good at dance and painting तो अगर आप देखो कि आपका जो arts और arts और ठीक है अदित्या हम सब रोते हैं कुछ भी उस पर रोने में कोई भी कमजोरी नहीं है जो लोग रोने को कमजोरी समझते हैं वो गलत सोचते हैं ठीक है they are good at dance and painting अब आप देख लीजिए आप आपका कोई भी art और painting का कोई भी class हो रहा हो तो 90% लड़किया होंगी वहां पर लड़के 10% होंगे क्यों क्योंकि लड़कों कोई सिखाया जाता है कि यह सब लड़कियों का काम है तो अब लड़कियों का काम है तो मेरे मन में अगर है भी painting painting का तो मैं नहीं करूंगा तो they are good at sport ठीक है अब लड़कियों को तो खिलने नहीं दिया जाता है तो जैसे ही लड़की थोड़ी बड़ी होती है उनको तो खिलने नहीं दिया जाता है फिर आप कैसे बोल सकते हैं कि लड़किया sports में अच्छे नहीं होती है तो यह boys होते हैं तो यह सारे stereotypes है they are good at cooking अब वही example है जो sport का है कि हमको कैसे पता कि लड़किया cooking में अच्छी होती है और लड़के अच्छे नहीं होते हैं हमने तो कभी लड़कों को खाना बनाने ही नहीं दिया उनको सिखाया है नहीं जाता है लड़कों को अब जैसे कि मुझे कुछ नहीं आता ठीक है अब म बड़ा हुआ तब थोड़ा बहुत करने लगा मजबूरी में तो अगर मुझे जैसे मेरी सिस्टर को ट्रेनिंग मिली है मेरी सिस्टर मेरे से 2-3 साल बड़ी है जैसे उनको सिखाया गया था घर का काम अगर मुझे सिखाया जाता तो मैं भी करता मैं भी अच्छा करता क्या good at cooking, she is good at cooking because उनको बच्पन से यही training दिया गया है ठीक है मेरो को ठीक ultra training दिया गया था, मैं sports person था, मैं बहुत hockey walkie खेलता था, state level पर ठीक है, तो आप मेरी sister cannot play sport तो आप बोल सकते है क्या कि लड़किया खाना बनाने में अच्छी होती हैं लड़के खेलने में अच्छी होती है तो ये गलत है, फिर वही दियार emotional, तो ये लड़कियों के बारे में stereotype है कि दियार इस emotional, लड़के भी emotional हो सकता है, बहुत साई लड़कियां भी हैं जो emotional नहीं हो सकती है हाँ ये बहुत interesting है question, जो जोती ने भी पूछा और प्रतिक्षा ने भी पूछा कि अगर cooking में ऐसा है तो फिर जो chef होते हैं बड़े-बड़े hotels के वो सब male क्यों होते हैं तो ये बहुत सही बात है कि hotels में आप जाओगे तो cook जो होते हैं जो chef होते हैं, वो सब male होते हैं ठीक है, उसका reason ये है कि occupation जब होता है there is a difference between occupation and housework अब ये जो division of labor है occupation का मतलब है आपका काम आप जिससे कमाई करते हैं occupation का मतलब होता है आपका पेशा आपका काम आप जिससे earn करते हैं और एक होता है घर का काम तो अब इसमें से हमेशा से clear एक division of labor रहा है division रहा है कि पुरुष जो है वो बाहर जाएगा कमा के लेकर आएगा बाहर का काम करेगा और महिलाएं जो है वो घर का काम करेंगे तो होटल जो है होटल में काम करना is an occupation occupation हमेशा से पुरुषों के पास रहा है अभी पिछले 100 साल में चीजे चेंज हो रहे हैं ठीक है तो अगर आप देखें तो hundred years before ये दोनों बहुत clear cut अलग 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 चीजे थी कि this is a women's work and this is men's work ये महिलाओं का area है domain है और ये पुरुषों का domain है ठीक है तो होटल में काम करना is an occupation जिससे उनको income होती है तो वो पुरुषों के पास है ठीक है तो और housework जो है वो housework है जिसमें कुछ income नहीं है ठीक है तो महिलाओं का काम है घर समालना तो अब घर का सारा काम महिलाओं का है ठीक है तो ये division of labor इसलिए आपको पुरुष दिखते हैं cook इसलिए नहीं कि पुरुष अच्छा खाना बनाते हैं या पुरुष या बाहर खोटल में अच्छा काम करते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है इसलिए जो डिवीजन आफ लेबर रहा है आने वाले समय में नेक्स्ट फिफ्टी यर्स में ये तूट जाएगा नेक्स्ट फिफ्टी यर्स में आपको बहुत सारे female chef दिखेंगे क्योंकि अभी महिलाएं घर से बाहर निकल कर occupation में आ रही है अब जैसे scientist science लीजे अब आप अगर science सौ साल पहले की science पढ़ेंगे तो सिर्फ पुरुष ही पुरुष दिखेगा वहाँ पे Newton, Archimedes, Einstein कोई भी male आपको दिखेंगे 100 years, 100, 150 years बिफोर अगर आप science पढ़ेंगे तो आपको सिर्फ पुरुष ही नजर आएगा, हर जगे ठीक है सारी खोज, सारे inventions पुरुषों ने किया है तो क्या इसका मतलब क्या पुरुष बहुत intelligent है या उनका science में बहुत दिमाग चलता है अब अगर आप इस 100 साल का अभी का देखें तो आपको बहुत सारे women scientist मिलेंगी जो nobel laureate है जिन्होंने nobel prize जीता है दो-दो nobel जीते है मैडम क्यूरी ने जिन्होंने radium की खोज की थी radio activity पर काम किया था आज बहुत सारे women scientist है जो बहुत top की positions में है NASA में है ठीक है, बड़ी-बड़ी labs में है तो फिर क्या हो गया सौ साल के अंदर कैसे change आ गया सौ साल में क्या औरतों को ज़्यादा दिमाग आ गया क्या ऐसा कुछ भी नहीं है उनको मौका नहीं था opportunity नहीं थी ठीक है, तो opportunity अगर मिलती है तो चाहे वो men हो या women, दोनों एक जैसे होते हैं दोनों ही समान रूप से intelligent होते हैं समान रूप से talented होते हैं कोई भी field हो ठीक है, तो अब चुकि women को मौका मिल रहा है एक house work से बाहर निकलने का ठीक है, तो इसलिए आप देखोगे कि आप women chef भी देखोगे women army में भी है भी समय, ठीक है, women आपको लगबग हर industry में मिल जाएंगी आज से 100 साल पहले ऐसा कुछ भी नहीं था, 100 साल पहले महिलाएं सिर्फ nursing का काम या teaching का काम बस इतना ही कर सकती थी या किसी कि steno, typist ये काम मिलता था hospital में nurse हैं, receptionist हैं बस ये scientist नहीं था, management में नहीं थे, entrepreneur नहीं थे, business women नहीं थी आज आपको बहुत सारा मिलेगा, तो ये जो अंतर है, ये इसलिए है इसलिए male chef आपको मिलता है हाँ, bus driver भी है, very good train drivers भी है women तो तो ये gender stereotype की वज़े से मैंने पिछली बार आपको example दिया था कि जो पहली female doctor बनी थी UK में, है ना surgery का course चल रहा था surgeon, surgeon बनने के लिए, operation के लिए तो जो वहाँ के medical colleges हैं वो admission नहीं देते थे women को आप doctor बनो, लेकिन surgeon नहीं बन सकते surgery नहीं कर सकते क्योंकि आप कमजोर हो आप खून देखोगी पहली women जो surgeon बनी थी उसका बहुत मजा कुड़ाया गया था उसको बहुत तंग किया गया था class में जैसे body को देखेगी तो बिहोश हो जाएगी ठीक है? तो ऐसे बहुत सारे आप किससे देखेंगे और 1930s 40s तक तो जिए जितनी भी top universities थी hoxford हो चाए कोई भी हो women को admission नहीं देते थे sciences में आप arts करो history, political science यह सब करो, science नहीं करो science आपका domain नहीं है है ना? तो बहुत बाद में यह सब open हुआ है तो यह सब stereotypes की वाज़े से stereotype, stereotypes की वाज़े से prejudice होता है और prejudice की वाज़े से discrimination होता है अब देखे, अगर कोई university आज से 100 साल पहले यह बोल रही है कि women are unfit for science महिलाएं जो है वो विज्ञान पढ़ने के लिए सक्षम नहीं है तो इसलिए हम महिलाओं को admission नहीं देंगे यह discrimination है कि हम admission नहीं देंगे admission को नहीं देंगे? क्योंकि मेरे fit for science women जो हैं वो sciences के लिए fit नहीं है यह prejudice है इस prejudice की वज़े से मैंने एक action लिया, action क्या है? कि मैं महिलाओं को admission नहीं दूँगा यह discrimination है अब यह जो discrimination से पहले prejudice था और prejudice से पहले क्या था? stereotype कि women are soft महिलाओं बहुत कमजोर होती है तो महिलाओं बहुत कमजोर होती है यह stereotype है और science जो की बहुत महनत का काम है बहुत इसमें उरुक करना पड़ता है बहुत धिमाग लगाना पड़ता है इसलिए यह चुकि महिलाओं soft है gentle है ठीक है? और science जो है वो इक बहुत ही difficult चीज है तो इसलिए they are unfit तो stereotype से prejudice create हुआ और prejudice से फिर हम हैंने discrimination करना शुरू किया ठीक है? तो यह तीनों चीज़ें जो हैं वो linked हैं एक दूसरे से जुड़ी हुई है किसी वो कुछ पूछना है? कोई question? हाँ धरा का question है कि अगर women बाहर का work करती भी है फिर भी उनको घर का work तो करना ही पड़ता है बिल्कुल सही बात है ठीक है? तो अभी भी यह जो gender roles है अब देखे एक होता है gender stereotype और एक होता है gender role gender role का मतलब क्या होता है? जैसे कि अगर मैं आप imagine करिए आपके सामने एक photo है एक पुरुश है जो अपने बेबी को बाटल से दूद फिला रहा है बस में बैठा हुआ है मान लीजे कहीं पे भी public place पे और वो बेबी को बाटल से दूद फिला रहा है पास में उसकी partner बैठी हुई है जो की अख़बार पढ़ रही है ठीक है तो मान लीजे कोई public place है train है या बस है या कहीं पे भी बहुत सारे लोग है ठीक है और आप देखेंगे कि एक पुरुश है जो अपने बच्चे को छोटा बच्चा है एक साल का दो साल का उसको दूद पिला रहा है बोटल से दूद पिला रहा है और उसके साथ उसकी wife बैठी हुई है जो किताब पढ़ रही है या अकबार पढ़ रही है आप बताएं लोगों का reaction क्या होगा लोग क्या उसको normal मानेंगे natural मानेंगे क्यों natural नहीं मानेंगे क्या problem है वो भी तो father है उसकी भी जिम्मेदारी है उस lady को बुरा कहेंगे परतिक्षा बोल रही है अब अगर उल्टा होता mother जो है वो बच्चे को बैठा कर दूद पिला रही है और father अख़बार पढ़ रहा है अब क्या होगा आपको वो normal लगेगा या कुछ उसमें problem दिखेगी तो normal लगेगा इसको हम gender role बोलते हैं हमने हमारे दिमाग में बैठा रखा है मा का काम ये है बाप का काम ये है ठीक है समझ में आगया हाँ एकदम सही प्रग्या समा सुसाइटी ने वैसे डिसाइट करके रखा है कि ये काम गल्स के हैं और ये बॉइस के राइट बिल्कुल बिल्कुल किसी का कोई reaction नहीं होगा ठीक है लोगों के मन में ये धारणा है कि बच्चे की देखभाल जो है वो विमेन के है बिल्कुल सही ठीक है तो ये gender roles होते है अब आपका question ये था कि महिलाएं आज कल बाहर काम करती हैं और फिर भी आकर घर का खाना बनाती है बिल्कुल सही बात है मैंने लगबख 100% cases में यही देखा है कि महिलाएं बाहर जाती हैं काम करने के लिए और जब वो वापस आती है तो उनको घर का कोई काम करना पूरता है क्योंकि अभी भी gender roles जो है वो fixed है ठीक है अभी भी gender roles fixed है अभी भी उनमें बदलाव आ रहा है थोड़ा थोड़ा आ रहा है ठीक है गोपाल बोल रहा है कि मैं रोज देखता हूं gender roles पूजा बोल रही है female लोग ही female को बहुत जादा बोलते है ठीक है इसके पीछे भी कारण है सार में जैसा बाहर का काम करता है घर का नहीं तो यहां prejudice apply होगा या stereotype ठीक है देखे यहां पर prejudice नहीं है आप gender roles है ठीक है तो वो stereotypes है तो आप gender roles gender roles और stereotype में अंतर है जेंडर रोल आपको दिख रहा है कि वो महिलाए खाना वना रहे हैं उनको इखाना वनाना है यह gender role है ठीक है समझ में आ रहा है gender roles और stereotype अलग अलग है gender role का मतलब है कि महिलाओं का यह काम है पुरुषों का यह काम है जियोती आपको समझ में आ रहा है यह यह मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि वो जो काम करती है महिलाएं और फिर घर में भी काम करना पड़ता है इसलिए करना पड़ता है क्योंकि वो जंडर रोल अभी भी ब्रेक नहीं हुए अभी भी वो जंडर रोल्स जो है अभी भी बने हुए है मैंने आपको एक्जाम्पिल दिया आप वो करके देख लीजे कभी भी कि अब आप दूसरा सोचिए लड़की लड़का जो है वो शादी हो चुकी है पुरुष जो है वो घर का काम कर रहा है महमान आए हुए है ठीक है पुरुष किचन में जाके नास्ता वास्ता बना रहा है और जो उसकी वाइफ है या पार्टनर है वो बैटकर गेस्ट रूम में बात कर रही है वो जो गेस्ट आये है ना वो उनकी हालत खराव हो जाएगी यह देखके वो भाग जाएंगे वहाँ से देविल फील सो अक्वर्ड कि पुरुष जो है वो खाना बना रहा है या चाय लेकर आ रहा है सोचे जास्ट इमाजिन करिये कि वाइफ जो है वो बैठकर बात कर रही है किसी गेस्ट के साथ और पुरुष जो है वो खाना लेकर आ रहा है या चाय बना के लेकर आ रहा है नास्ता लेकर आ रहा है फिर वो आके टेबिल साफ कर रहा है अब सोच के देखिए कि क्या कैसा रि पती से काम करवाती है यह जो statement है वो बहुत interesting statement है तो कि औरत का responsibility है कि वो काम करे है ना हाँ ठीक है तो आप लोग सब विद्रो करिये अगर में मेरा नाम मत लीजेगा बस कि सर ऐसा बोलते हैं मैं कुछ भी नहीं बोलता कई बार ऐसा होता है कि class में कुछ बोलता हूँ में बच्चों को लगता है कि क्रांथी करनी चाहिए घर पे जाकर लडाई करते हैं फिर घरवाले बोलते तुमको कौन से खारा है यह सब फिर वो मेरा नाम लेते हैं फिर घरवाले मेरे को phone करते हैं कि सर आप ये पढ़ाते हैं यह बढ़ाते हैं यह क्या पड़ाते हैं तो प्लीज मिरा नाम मतल clearly इन सबपे विश्वास करता हूं प्लीज ना करें fick Theater में तूर êtes कई-बार ऐसा हुआ है कि रिलिजिंश और उसक्राशून प्रत्षट इन सब पर जेंडर बात करने के बाद फिर बच्चे जो है घर पे जांकर लड़ना शुरू कर देते हैं ठीक है फिर उनके प्लीज आप लोग करिए ठीक, अब ये जन्रल स्टियो टाइप कैसे फंक्शन करते हैं, मैंने कुछ पॉइंट्स लिखें, पिछली बार भी मैंने आपको बताया था, इस टीडियो टाइप को हर्ष का एक बहुत अच्छा कोशन है, कि स्टीडियो टाइप को कम कैसे कर सकते हैं, ये बहुत अच्छा कोशन है हर्ष, and I really appreciate कि आपने एक पूछा, मुझे लगता है कि stereotype को कम करने का एक ही तरीका है आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने से भिन्द प्रकार के लोगों से बात करें आप अगर पुरुश हैं तो आपको महिलाओं से, अगर आप दलित हैं तो सवर्णों से, अगर आप abled हैं तो disabled लोगों से, है ना अगर आप हिंदू हैं तो मुसलिम से आप अगर ज़्यादा से ज़्यादा अपने से different लोगों के साथ रहेंगे अपने से अलग लोगों के साथ रहेंगे तो आपका mind, आपका जो दिमाग है वो खुल जाता है आपके मन में prejudices और stereotypes तभी जन्म लेती हैं जब आप अपने आपको close कर लेते हो है ना जब आप आप कुछ नया नई सीखना चाहते हो ठीक है तो जितना ज़्यादा आप बाहर जाओगे जितना ज़्यादा आप अलग-अलग प्रिकार्ट के लोगों से मिलोगे open होकर आपके मन में prejudices उतनी कम होती है ऐसा मुझे लगता है अब मुझे नहीं मालूम कि ये 100% solution है इस बात का लेकिन मुझे लगता है कि prejudices और stereotypes जो है वो आप जैसे कि अगर आप शहर के हैं तो अगर आपने गाओं नहीं देखा है तो आप वो कुछ नहीं समझेगा अगर आप गाओं में जाकर आप regular जाते हैं बात करते हैं तो आपको बहुत सारी चीजे आपके मन में जो पूर वो धारनाय है वो तूट सकती है ठीक है तो चलो अभी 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 कोशन बंद अभी थोड़ा पूरा समय निकल जागा थीक है तो जेंडर स्ट्यो टाइप्स कैसे फंक्शन करते हैं थीक है तो कैसे फंक्शन करते हैं कि जब हम यह बोलते हैं this is the way boys are लड़के इसी प्रकार के होते हैं लड़कियां ऐसी होती है ठीक है लड़के ऐसे होते हैं तो यह जो जब हम sentences सुनते हैं These are statements we hear constantly and start believing अब यह सारे statement ऐसे होते हैं जो हम बहुत जल्दी विश्वास कर लेते हैं और हम उनको हमेशा मानते हैं कि लड़कियां ऐसी होती हैं लड़कियां ऐसे होते हैं जब हम यह statements पर विश्वास करना लगते हैं यह जो statements होते हैं यह जो sentences हैं या जो statements हैं इन पर जब हम विश्वास करने लगते हैं तब फिर हम क्या करते हैं Then we fit all boys and all girls into an image that society creates around us तो हमने जो भी image बनाई है लड़कियों की या लड़कों की ठीक है, तो हम पहले एक image मनाते हैं ठीक है अपने दिमाख में फिर उस image में हम सभी उस group के सभी लोगों को उसी नजर से देखना शुरू करते हैं उसको fit कर लेते हैं उसी image में fit कर लेते हैं इसे गाउ के लोग backward होते हैं ये मेरी दिमाग में image है फिर अब जो भी गाओं का आदमी मेरे को दिखता है मैं उसको अपनी उसी इमेज में फिट कर लेता हूँ कि गाओं के लोग ऐसे होते हैं ये भी गाओं का है ये भी ऐसा ही होगा ठीक है तो अब question ये है कि gender stereotype का question ये है कि क्या ये जो qualities है कि लड़किया well behaved होती है लड़किया cooking में अच्छा होती है लड़कियों को drawing और painting ज़्यादा पशंद आता है लड़किया sports में अच्छी नहीं होती है लड़के emotional नहीं होते हैं लड़के रोते नहीं है क्या ये biological fact है या ये एक social conditioning है जैसे पिछली बार भी हमने ये word पढ़ा था एक होता है biological fact biological fact का मतलब है कि भाई आपका जन्म ही ऐसा हुआ है ठीक है biology है आपका आपकी body आपकी body के parts है ठीक है आपकी body अलग-अलग है और इसलिए आपका behavior अलग-अलग है है ना आपका आपकी विशेस्ता behavior नहीं आपकी विशेस्ता है अलग-अलग है तो कि आपकी body अलग-अलग है अब ये biological fact है इसमें किसी को कोई problem नहीं है है ना कि आपका जन्म ऐसे हुआ है लेकिन क्या लड़किया cooking अच्छा करती है या लड़किया sports में अच्छी नहीं होती है ये biological fact है क्या क्या ये body determine करता है नहीं ये social conditioning है social conditioning का मतलब क्या होता है समाज से हमने सीखा है ये समाज ने हमको सीखाया इसका हमारे जर्म से कोई मतलब नहीं है हम ऐसे पैदा नहीं हुएं कि लड़के emotional नहीं होते है इसके पीछे biology नहीं है कोई शारीरिक अंतर नहीं है इसके पीछे लड़के रोते नहीं है या लड़के जो है वो extrovert होते है बाहर ज़्यादा लड़किया शर्मीली होती है introvert होती है ये उनकी body define नहीं कर रही है ये biological fact नहीं है ये social conditioning है बचपन से छोटे पर से सिखाया जाता है लड़कियां तेज आवाज में मत बोलें लड़कियां जादा हसे ना लोगों के सामने ये भी होता है आपने जो लड़कियां है यहाँ पर उनको पता होगा मैं क्या बोल रहा हूँ आप कैसे हसे ये भी सिखाया जाता है ठीक है फिर आप जैसे जैसे बड़े होते हैं आपका upbringing लड़कों से बहुत अलग हो जाता है यहाँ पर आप तीन चार साल की हुई पांच साल की हुई वहाँ पर आपको बाहर नहीं जाने दिया जाता है बाहर खेलने इसलिए मैं बार-बार ये एक्जामपिल देता हूँ कि आप किसी भी शहर में चले जाओ और जो खेल का मैदान होता है हर कॉलोनी में खेल का मैदान होता है हर महले में खेल का मैदान होता है वहाँ पर आपको लड़किया क्योंने दिखती है खिलते हुए वहाँ पे हर जगे आपको सिर्फ लड़के ही दिखेंगे खिलते हुए अगर लड़किया दिखेंगी भी तो बहुत छोटी होंगी दो साल तीन साल चार साल बस उससे बड़ी लड़किया आपको क्रिकेट खिलते हुए हौकी खिलते हुए नहीं दिखेंगे वह आपको ślęडियम में दिखेंगी अगर आपके शहर में stadium है तो वहां पर आपको लड़किया ट्रैक्टिस करते हूए मिलेंगी तो कि वो safe environment है लेकिन आपके गाऊंगा जो ग्राउंड है या आपके मुहले में जो ग्राउंड है जहाँ पर महले के सारे बच्चे खेल रहे लड़के खेल रहे लेकिन आपको लड़किया नहीं दिखेंगे ठीक है तो तो जोती का कहना है कि social conditioning हाँ right education से stereotype कम होता है of course कम होता है ठीक है proper education से कम होता है there is no doubt about it आपके दिमाग में कोई दूसरी चीज डाली जाती है है ना अभी आपके परिवार कुछ और बोल रहा है किताब में आप कुछ और पढ़ रहा है teacher आपको कुछ और समझा रहा है तो फिर आप सोचना शुरू करते हैं तो जब आप सोचना शुरू करते हैं तो बहुत सारे stereotype टूट सकते हैं तो of course education से भी हो सकता है social conditioning बहुत deep है ठीक है females में इसे कैसे तोड़े बहुत लंबी लड़ाई है आप तोड़ रहे हैं already आप जितना जादा पढ़ाई करके आगे जाएंगे अपने पैरों पे खड़े होंगे उतने social conditioning break होंगे एक दम एक दिन में तो क्रांती नहीं हो सकती है लेकिन हम और आप जितना ज्यादा आगे बढ़ते हैं है ना जितना ये विचार को लेकर इन विचारों को लेकर जितना आगे जाते हैं उतना social conditioning जो है वो कम होती है कि चलने उटने बैठने कपड़े पहनने सब सिखाया जाता है जोती बोल रही है तो यह सही है गैस लाइटिंग थोड़ा अलग होता है वह गैस लाइटिंग थोड़ा अभी ट्विटर वर्ड है मैं बताओंगा उसके बारे में ठीक है गैस लाइटिंग के बारे में भी बताएंगे तो थीक है तो अब question ही आता है कि gender जो stereotypes है कि do boys girls possess these qualities at birth और learn such behaviors from others तो यह जितने भी gender stereotypes हमने create किये हैं क्या यह लड़के और लड़किया जनम से यह qualities को हासिल करते हैं पजेस करना मतलब अपने कबजे में रखना कोई चीज आपके पास है तो उसको हम बोलते हैं पजेस करना तो क्या यह लड़के और लड़किया यह जो qualities हैं जो अभी stereotype दिखा आपको क्या वो जनम से अपने प हमारा जो behavior होता है वो हम अक्सर हम imitate करते हैं हम नकल करते हैं आप देखोगे कि आपकी जो सोच है वो बहुत हद तक आपके माबाप की सोच की तरह होती है दूसरे लोगों के बारे में आपके माबाप जो सोचते हैं आप भी बहुत हद तक वैसे ही सोचते हैं आप कभी भी दे इसा प्राइब बहुत कम होता है हाँ अपनी आजादी अपनी सुतंत्रता के लिए आप लड़ जाएंगेगे अब मैं मेरे माबाप ऐसे है, मेरे कुधर नहीं जाने देते, मेरे कुधर नहीं जाने देते, ठीक है, लेकिन जब छोटा भाई-बहन वही करता है, तो बड़ा भाई-बहन ठीक अब माबाप की तरह ही बिहेव करेगा, वो भी उसको रोकेगा, वो भी उसको टोकेगा, बहुत बार ऐ बात आएगी, तो फि वो लगबक माबाप की तरह ही behave करेगा, तो इसलिए में बोलता हौ की, हमको लगता है कि हम बहुत माबाप से अलग सोचते हैं, लेकिन वो सिर्फ time का होता है, अक्सर बहुत हत तर्द हम जैसे behave करते हैं या जो हमारी सोच होती है, वो हमारी फैमिली से ही आती है, है ना, तो बहुत सुट्झ बहुत सारी चीजो में हम माबाप से बहुत से महोते हैं, हमको लगता है कि हम बहुत के लिए तो लड़ेगा और मिरेको जाना आँ बाहर जाना है मिरेको बर्ड Day पार्टी करनी है मिरेको दोस्तों के साथ जाना है अब वही अगर वहन बोलती है कि मेरेको पार्टी में जाना है या जाना है तो भाई बिल्कुल फादर की तरह ही बिहेव करेगा नहीं तुमको नहीं जाना है मैं यह नहीं बोला कि सब जगे होता है बहुत सारे exceptions है लेकिन आप देख सकते हो यह चीजे genetic fact कुछ नहीं होता है genetic fact मतलब फिर biology में आ गया यह सब biology नहीं है ठीक है हाँ प्रग्या का question है कि अगर मैं upper cast के बारे में कुछ सोच रही हूं तो ऐसे वैसे हैं तो क्या वो stereotype है या prejudice है बहुत अच्छा question है प्रग्या देखे दो चीजे हैं अगर हम यह बोले कि सारे upper cast evil है सारे upper cast ऐसे होते हैं तो वो stereotype है लेकिन अगर मैं यह बोलू कि मेरे साथ discrimination होता है यहाँ पर untouchability practice होती है ठीक है तो that is a fact, that is not a discrimination ठीक है जैसे कि महिलाएं अगर यह बोले कि पुरुष जो है वो domestic violence करता है पुरुष जो है वो domestic violence करता है, हिंसा करता है और महिलाओं का बहुत उत्पीडन होता है अब just imagine a woman एक महिला है जो यह बोल रही है कि पुरुषों ने महिलाओं का बहुत उत्पीडन किया है throughout history बहुत सोशन किया है अब यह prejudice है या वो अपने अधिकारों को लेकर बात कर रही है या एक fact बता रही है social fact बता रही है बताए, सोचिया आप कि अगर कोई महिलाओं खड़ी होती है कोई activist है, women activist और वो बोलती है कि throughout history पुरुषों ने महिलाओं पर बहुत हिंसा किये है तो आप उसको क्या बोलोगे कि ये वो पुरुष से घ्रणा कर रही है नहीं आप ऐसा नहीं बोलोगे आप बोलोगे कि वो एक social fact के बारे में बता रही है आप वो ये नहीं बोल रही कि सारे पुरुषों को मार दो या सारे पुरुषों को जला दो या सारे पुरुषों को punishment दो ठीक है, आप उसको यह नहीं बोल सकते कि यह पुरुष विरोधी है वो एक social phenomenon एक social fact के बारे में अपने विचार रख रहे है जो कि है पुरुषों को उसका benefit मिला है अब कोई भी पुरुष अब जिसे मैं पुरुष हो, मैं बोलू कि मैंने तो किसी महिला को तंग नहीं किया तो मेरी कोई गलती नहीं नहीं, मैं यह नहीं बोल सकता हूँ क्योंकि मुझे पुरुष होने का benefit मिला है, भले ही मैं महिला विरोधी ना हो, भले ही मैंने महिलाओं का कुछ विरोध ना किया हो, लेकिन इस समाज ने पुरुष होने की वज़े से मुझे बहुत सारे benefit है, बहुत सारे अधिकार मुझे मिले हैं, जो महिलाओं को नहीं मिलते हैं, तो अब अगर कोई महिला आके खड़ी होके बोलती है कि तुम एक इंडिवीजिवल पुरुष के बारे में बात नहीं हो रही है ठीक है और दूसरा भले ही मैंने exploitation न किया हो being a male लेकिन मुझे male privilege है मैं रात में कहीं पर भी आ जा सकता हूँ ठीक है बहुत सारी चीज़े कर सकता हूँ जो महिलाएं नहीं कर सकती है ठीक है तो वही caste का है तो जब अगर मैं caste discrimination पर बोलता हूँ और मैं बोलता हूँ कि upper caste जो है वो बहुत discriminatory रहे हैं उन्होंने बहुत अत्याचार किये हैं ठीक है उल्टी न्यूज नहीं मिलती है आपको कि दलितों ने आज सवर्णों के घर जला दिये ठीक है या यह उनका बाइकॉट कर दिया ठीक है तो आपका भी उल्टी न्यूज नहीं सुनेंगे यहां पर कि महिलाओं ने चार महिलाओं ने मिलकर पुरुष को मारा domestic violence किया होता है मैं यह नहीं कह रहा है कि महिलाओं पुरुषों को नहीं मार सकते हैं लेकिन कौन से cases majority में कौन से cases ज्यादा है कौन से cases ज्यादा है तो अगर मैं बोल रहा हूं कि यह पुरुषवादी विवस्था है और पुरुष जो है उसको benefit मिला है इस system से तो किसी भी मेल को बुरा नहीं मानना चाहिए क्योंकि वो individual उसको नहीं बोला जा रहा है ठीक है और दूसरा पुरुष भले ही अत्याचार ना करे जैसे कि अगर मैं बोलू कि मैंने तो नहीं किया तो इसका मतलब यह नहीं है कि मुझे पुरुष होने का फाइदा नहीं मि जाता है तो मैं चाहूं या ना चाहूं मेरे चाहने ना चाहने से कुछ फरक नहीं पड़ता है मुझे वो benefit अपने आप मिलता है being a male वही caste का है तो जब मैं caste discrimination की बात करता हूं जब मैं बोलता हूं कि सवर्ण जो है या अपर कास्ट जो है वो casteist होते हैं उनको अत्याचार ह तो मैं एक पर्टिकुलर किसी अपर कास्ट को ब्लेम नहीं कर रहा हूं ठीक है मैं एक social fact एक social phenomena के बारे में बोल रहा हूं जो कि historically सच है उसका proof है ठीक है तो और जो अपर कास्ट है वो भले ही casteist ना हो अपर कास्ट बोलता है न मैं तो caste system में believe नहीं करता बहुत अच्छी ब लेकिन आपको अपर कास्ट होने का फाइदा मिलता है इस society में आपको privilege मिलता है अब वो पुरुष भी अपनी privilege को accept नहीं करता है कि अपर कास्ट भी अपनी प्रिविलेज को एक्सप्ट नहीं करेगा कि नए नए हमको क्या प्रिविलेज है हमको क्या है यह लेकिन सच नहीं है ठीक है तो जैसे माईलाव को समझ में आता है कि मेल प्रिविलेज क्या होता है वैसे ही दरितों को समझ में आता है कि अपर कभी accept ने करता मेल भी कभी अपनी प्रिविलेज को accept ने करते कि पुरुष होने का कुछ फायदा भी है ठीक है तो यह है सब चीज़े निकेश नायक ठीक है सर जी पटना में दलितों का घर तोड़ दिया पर कोई action ने हुआ बिलकुल खुले आम करते हैं हाँ बिलकुल मतलब बिहार में क्या हर जगे होता है यूपी बिहार राजिस्थान मद्परदेश च्छतिस गड़ बहुत सारी जग़ों पर होता है मैला थपड़ मार दे तो गाओं के लोग मीटिंग बैठाते हैं और पुरुष मारता है तो सब चुप रहते हैं मैन का वॉयलेंट करना सुसाइटी में नॉर्मल है बिलकुल सही बात पुरुष अगर अपनी वाइफ को मारता है या अपने बच्चों को मारता है तो नॉर्मल माना जाता है अगर मैला उल्टा थपड़ मार दे तो ख्रांती आ जाए मतलब फिर तो दुनिया हिल जाती तो जनरेशनल वेल्ट और कॉलेज नॉलिज होता है अपर कास्ट के पास नॉलिज तो नहीं बूलूँगा नॉलिज इस रॉंग वर्ड बट अफकोर्स जनरेशनल वेल्ट होती है और बहुत सारे प्रिविलेज़ होते हैं नॉलिज जो जूता बनाता है वो भी नॉलिज होता है जो खेती करता है उसके पास भी नॉलिज होता है जो रॉकेट बनाता है उसका भी नॉलिज है ठीक है तो नॉलिज थोड़ा अलग चीज है ठीक है यह समझ में आया आपको चलिए आज आप लोगो ने बहुत सारे क्वेशन पूछ डाले मेरे से गुड गुड अब मैंने आपको बताया था कि शुरुवात होते हैं अंतर से difference, men and women, girls and boys, biologically different हैं है उनके body parts अलग अलग हैं बहुत सारे तो that is the difference है उस difference से फिर हम stereotype create करते हैं और stereotype से फिर हम prejudice create करते हैं ठीक है अब यह सब मैं कई बार example दे चुका हूँ तो उसमें कुछ जादा नहीं है कहने के लिए मरे मन में प्रेजुडिस का मतलब होता है पूर्वाग रहें, आपके दिमाग में नेगेटिव ओपीनियन है, किसी को लेकर आप हेट करते हैं, या किसी को आप नीचा देखते हैं, किसी को आप इनफीरियर मानते हैं, ठीक है, तो जब हमारी ओपीनियन मतलब आपकी जो सोच, आपकी राय, है ना, तो आपकी राय जो है, किसी विशेश लोगों के प्रति, जब हमेशा नेगेटिव होती है, तो वो प्रेजुडिस कहलाता है, ठीक है, तो when our opinions about certain people, जब हमारी राय, कुछ खास लोगों के लिए, कुछ विशेश लोगों के लिए, हमेशा नेगेटिव होती है, हम हमेशा, sorry, हम उनके बारे में हमेशा गलत सोचते हैं, तो वो हमारी प्रेजुडिस कहलाती है, पूर्वा ग्रे कहलाता है, और प्रेजुडिस में हम क्या करते हैं, हम लोगों को जज़ करते हैं, अब ये वर्ड बार-बार मैं यूज़ कर रहा हूं, जज़ करना, what does it mean, जज़ करने का मतलब क्या होता है, जज़ करना मतलब होता है, आपके दिमाग में एक तराज्यू है, ये चीज अच्छी है, ये चीज बुरी है, ये बुरा है, ये अच्छा है, इसको हम बोलते हैं, जज़ करना, ठीक है, अब कोई व्यक्ति आकर मेरे से बात करता है, अपनी कहानी सुनाता है, कि उसने लाइफ में ऐसा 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 ऐसा, ये ये सारी चीज़े की, ठीक है, अब मैं बैठ कर सुनता हूँ, और मेरे मन में हमेशा इस तराजू चल रहा है, अच्छा है, बुरा है, अच्छा है, बुरा है, अच्छा है, बुरा है, फिर लास्ट मे मतलब हर व्यक्ति के साथ करते हैं, हम अपने दोस्तों को judge करते हैं, हम अपने family members को judge करते हैं, सब को judge करते हैं, आप judge कैसे करते हैं, उनकी बातों से करते हैं, उनके कपड़ों से करते हैं, उनके बोलने के style से करते हैं, उनके धर्म से करते हैं, उनके जाती से करते हैं, language से करत ठीक है तो जब हम जज करते हैं और जब हम negatively जज करते हैं कि यह चीज बुरी है यह लोग बुरे हैं तो वो prejudice कहलाती है ठीक है तो prejudice means to judge other people negatively और see them as inferior अब आप जिसको भी negative सोच रहे हो तो इसका मतलब है कि आप उसको अप यह आदमी बुरा है यह कब बोलते हो जब आप अपने आपको अच्छा मानते हैं कि यह आदमी बुरा है मतलब मेरे से बुरा है तो यानि कि मैं जैसा भी हो मेरे से यह खराब है तो आपको जज़ करने का आपका तराजू का वो क्या होता है, इंडिकेटर क्या होता है, आपका खुद का बिहेवियर, तो आप हर चीज को खुद से ज़ज करते हो, कि मैं ऐसा हूँ, लेकिन ये ऐसा है, तो इसलिए ये बुरा है, मैं ऐसा हूँ, ये ऐसा है, तो इसलिए अ वो आप खुद होते हैं तो जिसको आप nagetively judge करते हैं इसका मतलब आप उसको अपने से हीन मानोंगे आप अपने से उसको inferior मानते ठीक है तो प्रजूडिस क्या होता है एक प्रकार का negative opinion होती है आपकी किसी व्यक्ति के बारे में और आप उसको कम मानते हैं उसको आप inferior मानते ह अब खुद को आप superior मानते हैं ठीक है तो यह again बहुत अच्छा question है कि अधित्य का जब खुद ही अपने बारे में negative सोच रखते हैं तो उसको क्या बोलेंगे उसको बोलेंगे inferiority complex हीन भावना ठीक है अब आप खुद कोई negative मानने लगते हैं कि अरे मैं ही कमजूर हूँ यह भी होता है यह भी बहुत normal है हम सब में होता है किसी ना किसी चीज़ को लेकर हम और अकसर आप देखेंगे हमारे physical features को लेकर होता है हम हमारी body को लेकर बहुत inferior show करते हैं कि जैसे कि मैं मोटा हूँ तो मुझे बहुत खराब लगता है अपने बारे में ठीक है कोई बहुत पतला है तो उसको बहुत खराब लगेगा अपने बारे में ठीक है तो आप देखेंगे inferiority complex ज्यादा तर जो है आपके body से आता है आप कैसे दिखते हैं क्योंकि हमारे दिमाग में एक beauty का standard है society ने एक decide कर लिया है कि यह सुंदर्य का प्रतिमान है यही सुंदरता है ठीक है एक beauty का standard है अब अगर आप उस standard में fit नहीं बढ़ते हैं तो आप फिर आपके मन में हीन भावना आ जाएगी दूसरा हीन भावना आपका class होता है अमीर और गरीब वो भी एक बहुत बड़ा issue होता है कि I am poor तो तीसरा English non-English medium background का होता है है शहर और गाओं का भी होता है तो inferiority कई तरीके से होती है है न हीन भावना तो यह जो है वो यह अलग है यह प्रजूडिस से अलग है इस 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 सम्थिंग एल्स है यह आदित्य समझ में आया inferiority complex क्या होता है अगर व्यक्ति अच्छा नहीं है और उस पर हमारी राय भी negative है तो क्या यह प्रजूडिस नहीं यह प्रजूडिस कैसे होगा आप एक particular व्यक्ति के बारे में राय रख रहे है ना अगर वह व्यक्ति के बारे में आप negative है इसलिए क्योंकि वह दूसरे कोई दोस्त है आपको उसने धुका दे दिया तो फिर वो प्रेजुडिस थोड़ी ना है वो तो आपका पर्सनल रिलेशन है ना दाट इस नॉट प्रेजुडिस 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 इस वन यू आइदेंटिफाई विट सर्टेन टाइप आफ पीपल कुछ अलग प्रकार के लोगों के बारे में आपके मन में जो भावना है उसको प्रेजुडिस बोलता है ठीक है तो यह प्रेजुडिस आपको समझ में आ गया अब प्रेजुडिस मैंने आपको बताया था कि बहुत टाइप क्यों हो सकते है ठीक है धर्म के आधार पर हो सकता ह है color के आधार पर हो सकता है छेतर के आधार पर हो सकता है किस प्रकार से हम बोली बोलते हैं accent हमारा क्या है कैसे हम pronounce करते हैं अब आप देखें कि एक अंग्रेज मैं आपको simple सा example देता हूं एक अंग्रेज जब भारत आता है और तूटी फूटी तरीके से हिंदी बोलता है आपको बुरा नहीं लगता है आप खुष हो जाते हैं उसका उसका आप मजाक नहीं उड़ाते हैं लेकिन अपना ही कोई व्यक्ति इंडियन अगर अंग्रेजी ठीक से नहीं बोल रहा है तो आप उसका मजाक उड़ाते हैं आप उसको बहुत दिहाती बोलते गवार बोलते ये बोलते बोलते अब ये बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि जब अंग्रेज आता है और वो हिंदी बोलता है ठीक है और वो गांधी को गैंडी बोलता है है न, तो प्राब्लम नहीं है, गंगाική फिकर, खेंगाए को गेंचर भॉलता है तो प्राब्लम नहीं है मैं उसको आप बड़े अराम से इसवीकार कर लेता है तो आप देखिए गोरों के प्रति क्योंकि गोरे हमसे पावर्फुल है तो हमारे मन में उनके लिए बहुत इज्जत है बहुत हम उनसे रिकागनिशन चाहते हैं है ना हमको अच्छा लगता है कि वह तूटी-फूटी इंग्लिश में बात कर रहा है तूटी-फूटी है कि देखो यह हिंदी बोल रहा है है हिंदी उसके लिए foreign language है ठीक है इंग्लिश जो है वो हमारे लिए foreign language है ठीक है लेकिन हम हम क्योंकि आप वह मानता है बहुत्स नालीज का उट्वांते हैं इसलिए इसलिए पिर अगर कोई इंग्लिश अच्छे सा नहीं बोल पाता है अब से चाइनीज हैं चाइनीज अमेरिका में जब जाते हैं तो उनको ज्यादा इंग्लिश नहीं आते हैं और चाइनीज आज भी बड़े बड़े चाइनीज साइंटिस्ट जो हैं वो आज भी इंग्लिश नहीं बोल पाते हैं ढंक से लेकर उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आ तो पार्लेमेंट में वह बिहारी बोल रहे हैं और मजा उड़ाया जाता था कि बहुत मजा उड़ाया जाता था ठीक है नेता होना तो कैसा होना चाहिए राजी उगांदी जैसा होना चाहिए इंग्लिश बोलने वाला क्यों भाई इंडिया में आपको क्या जरुवत है आपको लगता है कि चाइनीज पॉलिटीशन के को यह होगा कि चाइनीज पॉलिटीशन या जर्मन पॉलिटीशन कि जर्मन नेताओं को अंग्रेजी नहीं आती तो अच्छे पॉलिटीशन नहीं य ठीक है यह हमारा major problem है English को लेकर तो तो यह जो है तो आप देखोगे कि यह आप stereotypes हैं ठीक है तो वो stereotypes से फिर हम prejudice लेते हैं ठीक है तो we can be prejudiced about many things बहुत सारी चीजों को लेकर हम हमारे मन में negative opinion हो सकती है लोगों की धार्मिक मान्यताओं को लेकर हो सकती है religious belief belief का मतलब है तो आपकी मान्यता आप क्या कौन सा धर्म मानते हैं आपका इंडिया में यह दूसरा सबसे बड़ा problem है दूसरा नहीं मतलब पहला बड़ा problem color of the skin यह तो हम घर घर में होता है भाई भाई में होता है बहन में होता है कि अगर कोई भाई गोरा है और कोई थोड़ा सा उसका रंग थोड़ा सा डार्क हो गया तो उसका मजा कुड़ाया जाता है लड़की अगर थोड़ी सी भी डार्क है तो उसका जीवन ही विचारी का कठिन हो जाता है ठीक है तो color of the skin को लेकर भी हम बहुत prejudice होते हैं किस छेतर से आते हैं the region कौन-कौन से region से हम आते हैं उससे भी हो सकता है किस प्रकार्श हम बोलते हैं accent कपड़े क्या पहुंचते हैं पहनते हैं तो अगर आप देखें तो यह सारे हम बहुत सारी prejudices के बीच में जीते हैं और sometimes या अकसर हमारी prejudices इतनी strong होती हैं हम हमारे मन में दूसरों के लिए इतने negative विचार इतने strong होते हैं कि हम उनको hurt करते हैं we may even hurt others तो sometimes prejudices are so strong that we may hurt others और वहाँ पर discrimination सुरू हो जाता है hurt others मतलब आप भेदभाव करना शुरू कर देता हैं आपके मन में इतना prejudice है इतनी नफरत है लोगों के दूसरे के लिए आपके मन में इतने negative opinion है दूसरे के बारे में कि फिर आप भेदभाव करते हैं भेदभाव करते हैं मतलब उसको hurt करते हैं उसको तंग करते हैं ठीक है तो अब अगर आप देखो कि आपने सुना हुआ कि राजिस्थान में यूपी में दलित को जो दुलहा है शादी हुई उसको घोड़े पे ने चड़ने देंगे कि वह घोड़े पे नहीं चड़ सकता आप रोज जो है वह यद्म पढ़ोगे कि राजिस्थान में हर्यारा में छाइक है यूपी में घोड़े पे कि अपने पैसों से गोड़ी है और उसको लेकर आएगा और उसको कुछ नहीं वह आदा गहंटा वह गधर की तरह बैठेगा घोड़े पर ठीक है तो मुझे समझ में नहीं आता है क्यों घोड़े बैठता है लेकिन उसका एक बहुत ही एक reason है ठीक है कि अगर जो बरात हैं इंडिया में वो बहुत घोड़ा और दुला जो है वो तलवार लेके आएगा तलवार भी लटकी रहती है ठीक है और पूरा बराती हंगामा करते होए आते है इसके पीछे भी एक कहानी है ऐसा मौना आता है कि marriages जो है marriage तो आज हम बोलते है but basically शुरवात में क्या होता था कि I mean हजारों साल पहले कि women जो है उनको भी property माना जाता है तो पुरुष जो क्या करते थे कि जब लडाई करते थे तो जो पशु है animals और women दोनों को capture करते थे तो अगर दो tribes या groups आपस में लड़ रहे है तो जो जीतने वाला है वो खारने वाले की महिलाए बच्चियां और उनके पशु वो सब छिन के लेकर आता था ठीक है युद्ध में ऐसे ही होता था तो बहुत साई लोग का मानना है कि ये जो इंडियन जो ये शादी क्या है ये घोडे पर चड़के और ये सब ये की वो विजेता है दुला जो है वो वो एक प्रकार का विक्ट्री प्रोसेशन है वो एक प्रकार का जीत का प्रदर्शन है इसलिए वो ड्रम बज रहे हैं लाइटिंग हो रहा है घोडा तल्वार तो अगर आप देखे तो इसके पीछे बहुत एक बहुत ही नेगेटिव एक ट्रडीशन है अब ये कितना सच है कितना नहीं ये मुझे नहीं पता है ये एक एक हाइपोथेसिस है ये पगड़ी पहनना पगड़ी मतलब क्या राजा पगड़ी पहनना राजा होता है ना तल्वार मतलब लड़ाकू घोड़ा तो ये बेसिकली कि हमने हमने ये इस परिवार को जीत लिया है ठीक है और शादी होती है तो पिता का क्या है रोल रहता है कर्ण्या दान करना अब कन्या दान शब्ध ही क्या है दान किस चीज का करते हैं आप आप इंसानों का दान नहीं कर सकते हैं आप चीजों का दान करते हैं आप गाय बैल ये दान करते थे आप पैसों का दान करते थे इंसानों को दान कैसे कर सकते हैं इंसानों को दान तभी कर सकते हैं जब आव विमन को एक अबजेक्ट माने एक चीज माने ना की व्यक्ति तो इसलिए कन्या दान कर रहा है तो पिता के लिए वो कन्या दान है और लड़के के लिए वो जीत है ठीक है तो इसलिए वो पगड़ी और वो सब और तलवार गोड़ा लेकर आते हैं तो ये पुरानी चीजों से निकला है अब कितना सच है कितना जूट मालूम नहीं मुझे लेकिन बहुत सारे स्कॉलर्स का मानना है कि दूसरा जो married women है और जो unmarried women है उनके कपड़ों में उनक कि बहुत सारी चीजों में अंतर हो जाता है जो married women है वो सिंदूर लगाएंगी बिंदी लगाएंगी साड़ी पहनेंगी और जो unmarried है वो सिंदूर नहीं लगा सकती है सिंदूर क्यों लगाया जाता है पुरुष क्यों नहीं लगाता है क्या आप married पुरुष और unmarried पुर अंतर आता है क्या पुरुष को क्या कुछ बिंदी लगाने पड़ती है क्या कि भाई शादी हो गई मेरी तो मैं आज से बिंदी लगाता हूं या आज से सिंदूर लगाता हूं पुरुष को तो कुछ नहीं करना पड़ता है मैलाओं को बहुत सारा करना पड़ता है इसलिए क्योंकि सिंदूर यह सब कि यह हमारी प्रापर्टी है अब यह प्रापर्टी हो गई किसी और की अभी इस पर नजर मत लगाओ ठीक है इस इस परसन इस ओन्ड बाई समवन इसका कोई owner है जैसे आप मकान के बाहर अपनी name plate लगाते हैं है ना वर्माजी का घर सर्माजी का घर लगाते हैं ना कि ये मकान है और मकान के बाहर name plate है तो सिंदूर और ये सब ये भी एक प्रकार का दिखाना है कि this woman is taken अभी इसका शादी हो गया अभी इसका पती है अब ये किसी और की property तो वो दिखता है सिंदूर लगा दिया तो दिखता है कि हाँ भाई अभी दूसरी जगह चलो अब ये भी hypothesis है अब ये गलत भी हो सकता है सही भी हो सकता है लेकिन जितनी भी हमारी traditions होती है ठीक है जितनी भी हमारी परंपराय होती है वो अक्सर इन ही आएसे ही उससे निकलती है ठीक है सब जगह था ये ये सिफ इंडिया में नहीं है ये हर जगह था किसी ना किसी रूप में अब जैसे कि नाम में आप अंग्रेज कल्चर में जाते है अब पुरुष चाहे शादी सुदा हो या नहीं हो मिस्टर बोलेंगे मिस्टर जॉन अगर माल लो कोई जॉन है जो ब्रिटिश आदमी है अब जॉन भी मैं एक टिपिकल क्रिस्चन नेम ले रहा हूं तो आप अब उसने शादी की है तो भी वो मिस्टर जॉन है शादी नहीं की है तो भी मिस्टर जॉन है ठीक है लेकिन अग अगर शादी है तो मिसेज हो जाएगा, शादी नहीं है तो मिस होगा, क्यों भाई? क्योंकि वहाँ पर भी यह दिखाना है, मिसेज क्यों लगा रहे हो आप? मिस क्यों नहीं बोल रहे हो? क्योंकि वहाँ पर भी है कि बताना है कि भाई, यह इस वूमन इस ठेकन नाउ, यह किसी की प्रापर्टी हो चुकी है अब, तो अभी दूसरी देखो, है ना? तो यह सिर्फ इंडिया की कहानी नहीं है, यह हर जगे की कहानी है, कि अब कुशन आता है, कि जहां से हमने शुरू किया था कि stereotype और prejudice में क्या अंतर होता है मैंने आपको इतने सारे example दिये तो अभी समझ में आ गया होगा आपको कि stereotype एक प्रकार की image होती है आप किसी के बारे में क्या सोच रखते हैं वो positive और negative दोनों हो सकती है ठीक है prejudice जो होता है वो negative होता है तो अब इसको देखेंगे कि stereotype क्या है इस जस्ट अ thought एक idea है आपके दिमाग में एक thought है about a person और group of people ठीक है अब जैसे कि मैं आपको फिर से simple example दे रहा हूं कि गाउं के लोग backward होते हैं यह थाट है ठीक है अब यह stereotype है कि गाउं के लोग backward होते हैं और मैं इसको मान लेता हूं अब इस मान लेने की वज़े से मेरे मन में गाउं के लोगों के प्रती जो negative भावना जनम लेती है वो prejudice होती है ठीक है तो stereotype क्या है कि मैं एक idea अपने दिमाग में डाल लिया कि गाउं के लोग backward होते हैं ठीक है अब यह एक idea है लेकिन इस idea की वज़े से मेरे अंदर जो feelings आ रही है गाउं के लोगों के बारे में ठीक है मेरे अंदर जो feeling या attitude का मतलब होता है मेरा बरताओ या मेरी जो feelings है तो यह एक thought है stereotype कि गाउं के लोग backward होते है अब यह thought की वज़े से मेरे मन में जो negative feeling आ रही है गाउं वालों के प्रती वो prejudice कहलाता है ठीक है तो अब stereotype सिर्फ एक विचार है ठीक है prejudice negative feeling है ठीक है तो उस व्यक्ति के बारे में या उस group of people के बारे में जो मैं सोचना शुरू कर देता हूं कि गाउं के लोग backward है इसलिए गाउं के लोग ऐसे होते हैं ठीक है यह prejudice हो जाता है तो stereotype क्या है it is a thought about a person और a group of people ठीक है prejudice क्या है prejudice इस thought की वजह से जो मेरे मन में जो भावनाय जनम लेती है about that person और group of people वो prejudice कहलाता है ठीक है तो रूर धारना और पूर्वा अग्रह यह दो चीज़े होते हैं अब आपको prejudice समझ में आया stereotype समझ में आया अब मैं फिर से वही example रिपीट करता हूं मिरे दिमाग में एक statement है कि गाउं के लोग backward होते हैं अब जब यह मैं बोल रहा हूं कि गाउं के लोग backward होते हैं तो यह simple statement नहीं है इसकी वज़े से मेरे दिमाग में कुछ feelings develop होते हैं कि यार यह गाउं के लोग बहुत गंदे होते हैं यह गाउं के लोग ऐसे होते हैं अब यह prejudice हुआ अब प्रेजुडिस की वज़े से जब कोई गाउं का व्यक्ति मेरे पास आता है कि सर आपसे यह काम है या यह आप काम कर दो तो मैं उसका काम नहीं करता हूं अरे यह गाउं का है यह तो ऐसे ही होगा तो यह discrimination होता है तो अब आप देखे इसको हम कैसे कर सकते हैं stereotype क्या है आपका thought आपकी सोच ठीक है फिर stereotype की वज़े से आपके मन में एक negative feeling आती है यह prejudice है और उस negative feeling की वज़े से आप कुछ action लेते हैं आप कुछ करते हैं वो discrimination कहलाता है आप जैसे कि माल लीजे मैं boss हूं मैं एक company में काम करता हूं मेरे सामने एक vacancy है ठीक है मुझे वो vacancy fill करनी है मेरे पास दो candidate आते हैं एक गाओ का है एक शहर का है दोनों equally qualified है ठीक है लेकिन मेरे मन में गाओ वालों के प्रती एक negative feeling है यह गाओ वाले ठीक नहीं होते यह गाओ वाला काम नहीं कर पाएगा इसको आता है सब कुछ है qualification है लेकिन यह होगा है इससे नहीं होगा तो अब यह feeling की वजह से मैं उसको reject कर देता हूं और मैं उसको शहर का जो है उसको वो नौकरी देता हूं यह भेदभाव है this is discrimination तो मेरे मन में एक stereotype है stereotype से मेरे मन में एक negative opinion create हुई और उस negative opinion की वजह से मैंने कुछ किया कुछ action लिया भेदभाव किया ठीक है तो यह discrimination कहलाता है तो thought negative feeling और act यह याद रखेगा इस्टियोटाइप सिर्फ एक विचार है जिसको हम सच मान लेता है उस विचार की वजह से हमारे मन में एक negative feeling पैदा होती है उस group के लोगों से और उस negative feeling की वजह से जब मौका आता है जब वो group कभी सामने आता है या उसके लोग सामने आते हैं तो हम उनसे भेदभाव करते हैं ठीक है जैसे कि आप किसी एक धर्म के हैं और आपको room किराए पर लेना है आप किसी दूसरे शहर में गये हैं और आपको क आप जाते हैं वो आपसे नाम पूछता है कि आपका नाम क्या है आप बता देते हैं फिर बोलता है कि मैं आपको नहीं दूँगा room खाली नहीं room भर गया ऐसा बोल यह मेरे साथ पहीं बार हुआ है मेरे से पूछते थे आपका नाम क्या है तो मैं बोलता था अनूप कुमार आगे क्या है हमने का आगे कुछ नहीं है ठीक है सरनेम क्या है नहीं है पापा का नाम क्या है फादर का नाम यह है उनका भी सरनेम नहीं अब दो क्वेशन दो तीन क्वेशन में उनको यह समझ में खुंकूका है जादातर प्रकास नौह उन्सकैने ल मगते साम पाथ गुप्ता सीर्वास्तो तो जो दलिथ अक्सर उनके संजनेम होता है या कुछ रेंडम संदुनेम होगा इना चौधरी वर्मा इससे कुछ क्लिएं मैं सब्सक्राइब कि तो एक और समय जात czyć कि पूल ने का तमीज नहीं होगा, कपड़े पहने का तमीज नहीं होगा, उसको इंग्लिश नहीं आती होगी, यह सब बहुत सारे उनके दिमाग में है, तो अब उस स्टीजियो टाइप में मैं फिट नहीं बढ़ता हूँ, ठीक है, मैं well qualified हूँ, अच्छा यह है, अब उनको समझ में नहीं आता है, कि वो मुझे कहां place करें, अपर कास्ट के रूप में देखें, या लोवर कास्ट के रूप में देखें, फिर वो direct question पूछ लेता है, कि आपकी कास्ट क्या है, तो पहले वो बहुत कोशिश करते है, जजज करने का, ऐसा कई कितनी बार हुआ है, बहुत जजज करने का कोशिश करते है, दिल्ली में खास्ट और पर बहुत बार हुआ है मेरे साथ, कि सर आपका नाम क्या है अनुप कुमार सर पूरा नाम क्या है यही पूरा नाम है ऐसा कैसे हो सकता है ऐसा होगा ऐसा ही होगा अच्छा आपके फादर का नाम क्या है फादर का यहाँ फिर भी उनको समझ में नहीं आ रहा है कि कहाँ प्लेस करें पिर वो पूछी लेते लास्ट में, सर बुरा ना माने तो आप किस कास्ट के हैं, तो मैं बोल देता हूं कि मैं सरड्यूल कास्ट हूं, फिर बुलते सर वो, सौरी सर वो कल ही आये थे, उनको मैंने दे दिया, वो एडवांस देखे गए हैं, तो अब अगर वो नहीं आएंगे तो फिर हम आपको बुलाएंगे, ठीक है, तो ऐसा कई बार हुआ, तो यह डिस्क्रिमिनेशन है, आपके मन में एक स्टीरोटाइप इमेज है, कि दलित ऐसे होते हैं, ठीक है, उसके वज़े से आपके मन में बहुत सारा प्रेजुडिस है, आप जज करते हैं लोगों को कि यह वो किस कास्ट के हैं, ठीक है, फिर फिर उसके हिसाब से फिर आप बिहेव करते हैं, तो यह डिस्क्रिमिनेशन है, तो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन भी है, और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन भी है, और रिलीजन का भी है, इंडिया में अब पिछले 20-30 साल से धार्मिक लोगों ने बोला है मेरे दोस्तों के साथ कई बार हुआ है मेरे साथ हुआ है वर्दा में भी होता है गाहऊँवालों को अपर्चुनिटी नहीं मिलती इसलिए वह बैकवर्ड हो गए है स्टोय टाइप बन गया है सर नेम नहीं तो कास्ट कैसे पता चलता है ठीक है डॉक्टर मा सर नेम नहीं है तो कास्ट कैसे पता चलती है अब पूछे अपने घरवालों से ज़रा यह कुशन कैसे पता करते हैं कास्ट क्या रहा है आपको पता चल जाएगा हम सब जज कर लेते हैं, बहुत आराम से, चलिए, अभी मैं खतम करता हूँ इसको ठीक है, discrimination happens, तो discrimination कब होता है? Discrimination तब होता है, जब हम अपने prejudices के हिसाप से action लेने लगते हैं Discrimination happens when people act on their prejudices तो discrimination कब होता है discrimination तब होता है जब हम अपने negative विचारों के हिसाब से काम करना शुरू कर देते हैं लोगों को लोगों के साथ भेदबाव करना शुरू कर देते हैं तो discrimination happens when people act on their prejudices अब discrimination के दो कारण होते हैं एक तो diversity की वज़े से होता है आपका धर्म अलग है, जाती अलग है, कल्चर अलग है, बाशा अलग है इसलिए भी भेदबाव होता है दूसरा कारण असा मानता है अमीर और गरीब इसकी वज़े से भी discrimination होता है तो आप देखे, discrimination can take place discrimination हो सकता है इन दो कारणों से एक तो है diversity group of people may be discriminated as their customs seen as inferior तो एक particular मान लिजए एक कोई शहर है शहर में कुछ लोग बाहर से आके रह रहे है तो बाकी के लोग बोलते हैं यार यह कैसे लोग है इनका custom बहुत खराब हैं, इनकी परंपरा बहुत खराब हैं तो अकसर आप देखेंगे कि आप से जो भिन लोग हैं उनके साथ आप भेदबाव करते हैं है ना, जो आपके जैसे नहीं है उनके साथ आप भेदबाव करते हैं तो एक कारण diversity भी होता है दूसरा कारण जो होता है वो है हाँ, ठीक है जो ठीक दूसरा कारण होता है inequality ठीक है, तो एक कारण होता है diversity, दूसरा कारण होता है inequality, people who are poor are treated badly अकसर आप देखेंगे कि अमीर और गरीब का भेद बहुत बड़ा होता है इवेन अपने घरों में आप देखेंगे कि जब आपके घर में कोई बहुत गरीब रिस्तेदार आता है गाओ का रिस्तेदार आता है तब उसके साथ अलग behavior होता है और अगर आपके घर में कोई अमीर रिस्तेदार आता है तो आपका behavior अलग होता है यह आप खुद देखिये अपने घरों में, खुद के रिष्टेदारों के साथ होता है, मेरे घर में भी होता है, था, अब नहीं, क्योंकि अभी तो मेरा कोई घर नहीं है, लेकिन जब मैं अपने घर में रहता था, तब होता था, ठीक है, तो अमीरी और गरीबी भी एक है, इ सम पीपल में एक्सपीरियंस बोथ काइंड ओफ डिस्क्रिमिनेशन ठीक है तो डिस्क्रिमिनेशन दो तरीके से होता है दो करणों से होता है मुख्यता मेंली एक है डाइवर्सिटी और दूसरा है इनिक्वैलिटी लेकिन कुछ गुरूपस ऐसे भी होते हैं जिनको ये दोनो देखना पड़ता है ठीक है सम पीपल में एक्सपीरियंस बोथ काइंड्स अफ डिस्क्रिमिनेशन दे आर पूर आंड दे बिलॉंग तो गुरूपस हूस कल्चर इस नॉट वैल्यूट जैसे कि माल लेते हैं ट्राइबल गुरूप है ठीक है अब अगर आप सेंटरल इंड बैकवर्ड लोग हैं क्योंकि हम उनका जो कल्चर है उसको वैल्यू नहीं करते हैं वो हमसे डिफरेंट हैं हमसे इनफीरियर नहीं है उनका कल्चर हमसे अलग है तो हम उनके कल्चर को वैल्यू नहीं करते हैं हम उनको इनफीरियर मानते हैं ठीक है वही ट्राइबल गरीब भी होते हैं, पूर भी होते हैं, तो हम दोनों वज़े से उनके साथ discrimination करते हैं, ठीक है, उनके culture की वज़े से भी और उनकी poverty की वज़े से भी, तो ऐसे कई से group हैं, जिनको दोनों प्रकार से discrimination जहिलना पड़ता है, ठीक है, they are poor and they belong to groups whose culture is not valued, जिसके culture की value नहीं दी जाती है, ठीक है, यह समझ में आ रहा है आपको, अब उसके बाद हम देखेंगे कि एक stereotype जो की बहुत popular है, आप मैंसे बहुत सारे लोग इस पर विश्वास करते होंगे, ठीक है, कि एक बहुती common stereotype है, Muslims को लेकर, कि Muslims जो है, they are not interested in educating girls, एक बहुती common stereotype है, एक बहुती common ऐसी धारणा है, जो हम सुनते आए हैं, हम ऐसे बहुत सारे लोग इस पर विश्वास भी करते होंगे, कि Muslims are not interested in educating girls, ठीक है, लेकिन क्या धर्म कारण है, या poverty कारण है, हावेवर अब जैसे कि दलित्स के बारे में भी बोला जाता है, प्राइबल के बारे में भी बोला जाता है, कि ये लोग पढ़ते नहीं हैं, ये लोग merit नहीं होता है इनमें, ठीक है, Muslims के बारे में भी बोला जाता है, कि इनके बच्चे पढ़ते नहीं हैं, ठीक है, अब ये बहुत सारे groups हैं, जिनके बारे में ये सारी चीज़े बोली जाती हैं, तो ऐसा लगता है कि दलित ऐसे ही होते हैं, ट्राइबल ऐसे ही होते हैं, उनके culture में ही कुछ प्राबलम है, मुसलिम के धर्म में ही कुछ ऐसी प्राबलम है, ये हम मान लेते हैं, ठीक है, मेरिट का जब भी question आता है, तो आरे, दलित लोग जो हैं, मेरिट नहीं होती, आदिवासियों के पास मेरिट नहीं होती, महनत नहीं करते हैं, पढ़ने में होश्यार नहीं होते, ठीक है, इसका कारण क्या है, इसका कारण क्या उनकी caste है, उनका tribe है, या उनका धर्म है, तो हमको लगता है कि उनका धर्म कारण है, या वो इस caste के हैं, इसलिए हैं, लेकिन अब आप जितने भी I.I.S. toppers हैं पिछले 50 साल के जितने भी I.I.T. के toppers हैं पिछले 50 साल के जितने भी आपके medical के जो toppers हैं सबका list बनाते हैं सबका लिश्ट बनाते हैं घितने भी बड़े बड़े एक्जाम में सबका लिष्ट बनाते हैं है ठीक है टॉपर इसकी छोड़िए फूरा सेलेक्शन हुआ आहे सब की पूरी लिश्ट बनाते हैं justify गाइट के बर पर कौन है या अइश का टॉपर या तमिल नाडू के किसी पहाड़ी से होगा, निलगिरी से होगा, या अरुनाचल प्रदेश के किसी गाउं से होगा, या गुजरात और राजिस्थान के रेगिस्थान से होगा, नहीं होगा, वो दिल्ली का होगा, बॉम्बे का होगा, लखनौ का होगा, राइपूर का होग पटना का होगा जैपूर का होगा वो बड़े शहर का होगा उसका स्कूलिंग देखते हैं आप लिस्ट निकाल लो सबका स्कूलिंग देखते हैं किस स्कूल में पड़े हैं 99% बच्चे Convent School अच्छे स्कूलों से पड़े होने ठीक है फिर उनके Parents का Education देखते हैं जितने भी Top 100 में आये हैं इनके माता-पिता कितने Educated थे उनके पास क्या Job था क्या वो किसान थे क्या वो हल चलाते थे क्या वो किसी Factory में चौकीदार थे या किसी Petrol Pump के वो Assistant थे Petrol Pump भढ़ने वाले थे Operator थे कितने लोग हैं कितने बच्चों के Parents ऐसे होंगे आपको बहुत ताज्यूब होगा ये जानकर कि ये इसमें से Majority Students मैं शर्त लगा सकता हूँ कितने भी जो भी शर्त आप वो लोगे मैं लगाने के लिए तयार हूँ Majority A large majority Students जो है वो Privileged Background के होंगे माता पिता दोनों अच्छे से पढ़े होंगे माता पिता दोनों के पास जाब होगा नहीं तो बाप के पास तो जाब होगई होगा अच्छा ठीक है और अच्छे स्कूल से पढ़े होंगे प्रापर उनके पास पैसा होगा कोचिंग का उनके पास पैसा होगा बुक्स खरीदने का एक दो होंगे गाउं के इस टाइप से अब आप सोचिए कि भारत में गाउं की population 70% से जादा है अभी की बात कर रहा हूं तो 60-70 के बीच में है आज से 50 साल पहले तो 90% लोग गाउं के गाउं में रहते थे लेकिन टॉपर्स जो है 90% शेहर के है 90% English Medium है 90% Upper Middle Class है ऐसा क्यों क्या ये सारे के सारे बेवकूफ है यहां पर 70% 60% जो population है क्या उनमें merit नहीं है गलित हैं, आदिवासी हैं, मुस्लिम्स हैं बहुत सारे backwards हैं, obese हैं जिनकी संक्या बहुत कम होगी इनमें टॉपर्स में इनकी संक्या बहुत कम होगी टॉपर्स में ज़्यादा तर रपर कास्ट होंगे अगरवाल, जैन, तिवारी, पंडे यह होंगे तो क्या इनके पास बुद्धी ज़्यादा है intelligence ज़्यादा है या यह सारे जो 70-80% लोग हैं, यह सब कामचोर है अपने बच्चे पढ़ाते नहीं है तो आप देखो कि क्या इसा नहीं है ठीक है, हमारा system ऐसा बना हुआ है competition का, कि इनके पास resources ही नहीं है competition का जो level है, उस level को cross करने के लिए जो आपको सुविधाओं की जरुवत पढ़ती है वो नहीं है ठीक है अब आपको एक दूसरा example देता हूँ कि आप किसी भी central institution में चले जाएए, आपको जो गाओं के बच्चे मिलेंगे वो सब जादा तर नवोदय के मिलेंगे मैं जब जेनियू में पढ़ रहा था तो जेनियू में जितने भी हिंदी मीडियम बच्चे थे जो गाओं के थे वो सब नवोदय से आए वोई थे यानि कि एक school जो है अच्छा school अगर मिलता है तो गाओं के बच्चे भी जेनियू पहुँच सकते है IIT पहुँच सकते है आप अगर गाओं के बच्चों का ratio देखें IIT में कि जो गाओं के बच्चे है IIT में, AIMS में वो गाओं के बच्चे कौन है आप देखोगे जादातर नवोदे के है नवोदे स्कूल के है मैंने खुद का एक्स्पिरियंस है जेनियू का कि जादातर नवोदे के है यानि कि अगर आपने गाओं के बच्चों को opportunity दी मौका मिला अच्छे स्कूल का तो वो भी बहुत अच्छा perform कर सकते है अब एक शहर में एक ही नवोदे है हर गाओं में नवोदे होना चाहिए अगर हर गाओं में या हर बड़े गाओं में नवोदे जैसे स्कूल खुलने लगें तो यह जो toppers की list है यह उल्टी हो जाएगी गाओं के topper होंगे 80-90% और शहर के होंगे 5-10% इसलिए ने कि गाओं के लोग ज़्यादा intelligent होते हैं गाओं के लोगों का number ज़्यादा है 60-70% गाओं के लोग है तो आप देखोगे कि merit list में भी 70-70% गाओं के लोग आना शुरू हो जाएगे अगर उनको वही सुविधाएं मिलनी जो दूसरों को मिलती है महनत हर कोई करता है ठीक है सिर्फ महनत से नहीं होता है सुविधाएं बहुत important होती है मौके opportunities बहुत important होती है है ना तो अब यह जो stereotype है कि Muslims जो है they are not interested in education ठीक है तो अभी तो बहुत सारे question आगए आपके why we cannot advance democracy without addressing caste निकेश नायक बहुत बड़ा question पूछ लिया निकेश साहब caste is anti-democracy caste एक anti-democratic structure है caste को address किये बिना आप भारत में लोकतंतर नहीं ला सकते है ठीक है और क्या क्या है poverty poverty system perfect sir sir मैंने बहुत problem face करके बीए की हूँ sir poor लोग पढ़ना बहुत कुछ problem face करना पढ़ता है हाँ वही मैं कह रहा हूँ गाओं के लोग भी उतना ही पढ़ना चाहते है उतनी महनत करते हैं लेकिन privilege नहीं है उनकों के पास वो सुविधाय नहीं है कि यहीं मेरिट है थैंकि कास्ट प्रिवलेज सोशल कैपिटल यस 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 ठीक है तो आप मैंसे बहुत सारी लोग एगरी कर रहे हैं अच्छी बात है और हर बार की 23 बार भी मैंने बहुत धीरे पढ़ाया और धाई घंटे हो चुके हैं और अभी भी यह चैप्टर खतम नहीं हुआ है ठीक है मुझे आज यह खतम करना है कुछ भी हो जाए अब भाग भी जाए तो भी मैं अकेले पढ़ाता रहोंगा सब आप लोग की वज़े से आप लोग हमको आप इतना बाते करते हैं खाना खाते पढ़ रहे खाना खाके आप लोग अच्छा है कम चकम खाना खाते मैं तो सुबह ब्रेक्फरस्ट भी नहीं किया हूं डिस्क्रिमिनेशन है टीचर के साथ बच्चे मज़े कर रहे हैं और टीचर जो है विचारा भूक का पढ़ा रहा है पाप लगेगा पाप लगेगा पाप लगेगा भगवान सब देखता उपर से ठीक है खाईए भाई चलिए भगवान आपसे आंसर मांगेगा तीचर आपका भूका था और आप खाना खा रहे थे भूके भी हैं हम सब इनर्जी मिल रहा है सर पढ़के हम नहीं खाए है ठीक है चलिए let's do it so there is this common stereotype that Muslims are not interested तो जब हम यह statement बोलते हैं कि Muslims are not interested in educating girls तो इसका मतलब है कि हम एक विशेश धर्म के लोगों को बोल रहा है ठीक है लेकिन यह सच नहीं है poverty is an important reason why Muslim girls drop out from school है ना गरीबी एक एक बड़ा खारण है जिसकी वज़े से Muslim लड़कियां पढ़ नहीं पाते हैं यह कैसे प्रूव हुआ अब आप अगर केरल में जाओ केरल इंडिया का सबसे developed state है केरल में सबसे आदा Muslim percentage है कश्मीर के बाद 25% से करीब केरल और बंगॉल के बाद साथ केरल कश्मीर और बंगॉल के बाद तो केरल में 25% Muslim population है which is a huge population वहाँ पे केरल developed state है वहाँ पे Muslim लड़कियां भी बहुत पढ़ती है ठीक है तो अगर यह होता कि Muslim लड़कियां नहीं पढ़ती है या Muslims जो है अपने लड़कियों को नहीं पढ़ाते हैं तो केरल में भी वही होना चाहिए था लेकिन केरल अलग है क्यों क्यों वहाँ पर Muslim लड़कियां दरित लड़कियां अच्छा खासा पढ़ाई करती है क्यों क्योंकि the distance between the school and the home is not much हर गाउं में स्कूल है अब यहां पर मैं महराश्टरा में जाता हूं तो महराश्टरा तो फिर भी बहुत अच्छा है तो अक्सर आप देखोए गाउं में class 4 तक स्कूल है class 6 उसके बाद 10 किलोमेटर दूर है स्कूल 20 किलोमेटर दूर स्कूल है तो बहुत सारी बच्चियों स्कूल छोड़ देती है तो केरल में क्या है the distance between the school and the home is not much तो वहां पर स्कूल स्कूलों की संख्या जादा है है न हर गाउं में स्कूल है तो बच्चों को बाहर नहीं जाना पढ़ता है पढ़ने के लिए तो इसलिए वहां पर बच्चे पढ़ते हैं there is a good government bus service that helps teacher reach schools in rural areas अब अब देखें कई सारे factor है वह आपको सारे factors बता रहा है कि आपने सुना होगा कि केरल में 100% literacy है केरल में 100% तो अब जैसे मैंने बताया कि there is this एक stereotype है हमारा कि Muslims जो है वो they are not interested in girls education लेकिन अगर आप केरल का example लें तो आप देखेंगे कि childrens from poorer families including Muslim girls attend school in much larger numbers in केरल तो केरल में आप देखेंगे कि बहुत सब्सक्राइब करती है और Muslims का काफी अच्छा population है कुछ 24-65% है सायथ केरल में तो जहां पर तो अगर यह कहना कि दलित या tribal या Muslims लोग पढ़ते नहीं है तो उसका कारण उनका Muslim होना या tribal होना या दलित होना नहीं होता है जहां जहां पर फैसिलिटीज है वहां वहां पर वो कर सकते हैं ठीक है तो इरल का example है कि the distance between the school and the home is not much there is a very good government bus service जिससे teachers जो है वो school तक जाते हैं that helps teachers reach schools in rural areas over 60% of the teachers are women कि बहुत important role है कि महिला teachers की संख्या जादा है 60% of the teachers are women तो जो girls है वो safe तो केरल का example है कि हम देख सकते हैं कि Muslims जो है वो बहुत बड़ी संख्या में अपनी बच्चियों को पढ़ने के लिए बेज़ते हैं तो यह example यह आपको show करता है कि एक प्रकार का एक धर्म के अधार पर हम एक धारणा बना लेते हैं कि Muslims लोग जो हैं वो ऐसे होते हैं लेकिन यह धारणा सही नहीं है तो कि वो poverty में इशू है not religion ठीक है पावर्टी है development है आपके गाओं में school है या नहीं है ठीक है आपको वो सुविधाय मिल रही है या नहीं मिल रही है तो आप देखेंगे कि वो होता है ठीक है तो यहां पर यह chapter जो है वो खतम हो जाता है लास्ट में NCRT में एक स्टोरी दी हुई है बाबा साब हम बेट करकी कि अगर आप वो chapter पढ़ेंगे तो आपको वो स्टोरी समझ में आ जाएगा यह स्टोरी है कि बाबा साब ने अपना एक book है waiting for the visa तो उसमें उनका autobiographical notes है उन्होंने अपने जीवन के बारे में कुछ पारे में तो उसमें उन्होंने घटना बताई कि किस तरीके से बच्पन में उनके साथ भेदबा हुआ था अब उनके फादर जो है वो सुब्यदार थे तो यानि कि आर्मी में थे officer थे सुब्यदार बहुत बड़ी चीज होती थी अब स्कूल में पढ़ रहे हैं दोनों दोनों को लगता है जो station master थे कि अब परकास्ट है तो प्रप्यार से बात करता है तो कोई भी जो ताल याड़ी वाला है वो कोई भी उनको लेन उनको लेकर नहीं जाना चाहता है क्योंकि उनको अचूत माद तो बाहा साम ने बहुत वरनन किया है कि किस तरीके से उनको कितन पर सबको पता चल गया था कि अचूत है उनके कपड़ों से नहीं लग रहा था क्योंकि वो ऑफिसर के बच्चे थे सुवेदार के बच्चे थे तो अच्छे कपड़े पहने हुए थे तो पहले लोगों को नहीं लगा पहलों लोगा कि अपरकास्ट हों बाद में जब पू ही का यह पोटो है तो देखें लगेज है ठीक है यह बैल गाड़ी है एक एक आर्टिस्ट का इंप्रेशन है तो यह स्टोरी दी हुई है NCRT की बुक में इस चैप्टर में तो आप पढ़िए गाउस तो यहां पर यह चैप्टर जो है वो खतम होता है आपका डाइवर्सिटी डिस्क्रिमिनेशन का अगला जो चैप्टर है क्या नहीं दिख रहा है मेरी स्क्रीन नहीं दिख रही आपको हाँ यह नोट्स में अप्लोड करने हूँ मैं अभी अभी आदा घंटे कंदरी अप्लोड कर दूँगा तो यह आपका डिस्क्रिमिनेशन का चैप्टर खतम वह गौवर्मेंट पर अगला जो गौवर्मेंट का जो टॉपिक है उस पर मैं तीन चैप्टर एक साथ एक ही उसमें टॉपिक में लेके आऊँगा अइस अर्बान अडमिलृट्स स्टेट घॉबर्मेंट तो अप्लोड कर दूँगा कौन कौनसे चैप्टर से पुझा रहा रहा हूं तो जैंशल की पेज में आपको यह नोट भी मिल जाएगे और मैं जो chapters है वो भी upload कर दूँगा ठीक है यह कौन से class की book में है यह सब 6th class की book में है class 6 की social science की किताब है social and political life ऐसा कुछ नाम है साहद उसका उसमें है मैं वो chapters upload करता हूँ website पर आपको मिल जाएगा ठीक है school of social sciences का जो page है मैं आपको उसका link देता हूँ आपको मैं दिखाए देता हूँ इसको आपको क्या करना है मैं screen share कर देता हूँ तो आप digital नालंदा के page पे जाएंगे website ठीक है आप आप ये digital नालंदा की website पे गए तो आप इसकूल में आप देखेंगे school of social sciences है तो school of social sciences को क्लिक करेंगे school of social sciences अब ये मैं mobile का hotspot यूज कर रहा हूं क्योंकि internet down है तो इसलिए थोड़ा slow है ठीक है school of social sciences में येट बहुत ही slow है ठीक है आप इसमें देख लीजेगा school of social sciences में आपको मिलेगा ये यहाँ पर बहुत है तो